Hello everyone, guys, my name is Vinit Kakriya and I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. तो दोस्तों अभी हम जो शुरुआत करने वाले हैं टॉपिक की, उसका नाम है Percentage. और आप में से जो मेरे साथ पायनियर बैच में ऑलरेडी जुड़ चुका है उनका Percentage का बेसिक सेशन हो चुका है, है ना। यस, आप में से काफ़ी स्टूडेंट ऐसे भी होंगे कि सर मैं काफ़ी कमेंट देखता हूँ तो उसमें एक क्वेश्चन बार बार आता है, सर हमने पायनियर ज्वाइन किया, क्या फाउंडेशन के लेक्चर अटेंड करना है? देखो हमने आपसे प्रॉमिस किया और हम वो कर भी रहे हैं कि हम पायनियर आपको बेसिक से स्क्रैच से पढ़ाएंगे, लेकिन यार फाउंडेशन में अगर आपका एक्स्ट्रा रिवीजन हो रहा है, ठीक है, या फिर फाउंडेशन में आपको और दो चार क्वेश्चन एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, तो यार फिर this is like cherry on cake, तो इसका यूज़ करो ना यार। सिंपल सी बात है, अगर आपका जो सेक्शन मैथ्स हो, वी आर सी हो, एल आर डी आई हो, जो भी आपका वीक है उसमें आपको बेनिफिट ही हो रहा है ना, एक्स्ट्रा रिवीजन हो रही है, तो यार सिंपल सी बात है, फाउंडेशन यूट्यूब पे फ्री है, फटाफट उसको भी यूज़ करो। या फिर ऐसा करो कि यहाँ पे कुछ, अ, पायनियर में सीख कर फाउंडेशन के लेक्चर के क्वेश्चन खुद के दम पे ट्राई करो, या फिर वाइस वर्सा। तो सिंपल सी बात है, ये मैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूँ जिन्होंने पायनियर का भी एक्सेस लिया है, बैच परचेस कर रखा है और फाउंडेशन भी अटेंड कर रहा है, क्योंकि उनका ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है। तो यस, पायनियर में आपका हर चीज़ स्क्रैच से होगा, लेकिन यस ये भी अटेंड करो तो आपको एक एक्स्ट्रा रिवीजन, एक एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा, है ना। तो यस गाइस, पायनियर में हमने एक उसका बेसिक का तो देख ही लिया है, अब नेक्स्ट सेशन में मॉडरेट एडवांस पीवाईक्यू भी करेंगे, लेकिन अब foundation batch की बात करते हैं। तो foundation batch में गाइस जैसे कि हमें आपका फाउंडेशन बनाना है, तो आज जिस टॉपिक का हम फाउंडेशन बनाने वाले हैं, जिसका आपका बेसिक पार्ट पूरा स्क्रैच से क्लियर करने वाले हैं, उसका नाम है Percentage. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि खुद भी एक टॉपिक है, बाकी पूरे quant में जगह जगह काम आता है। इनफैक्ट अभी हमने जितने भी सेशन, हमारा foundation batch में quant 1 का 9th session चल रहा है गाइस, 8 सेशन में भी ऐसे कई क्वेश्चन आए थे जहां percent का छोटा मोटा यूज हुआ, है ना। तो percent होता क्या ये पता होना जरूरी है, रेशो, percent, ये एक बेसिक टॉपिक से जो आपको यहाँ quant में काम आते हैं, एल आर डी आई में काम, काम आते हैं। तो यार सिंपल सी बात है, तो percent को बहुत अच्छी से समझो, उसको बेसिक से स्मार्ट अप्रोच, कैसे हम फ्रैक्शन का यूज करके और इजी कर सकते हैं, सब चीज़ों को समझेंगे। तो यस दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो Percentage में हम सबसे पहले एक बेसिक इंट्रोडक्शन देखेंगे, फिर जैसे मैंने कहा कि स्मार्ट अप्रोच क्या है वो समझेंगे, फिर कई बारी percent का फ्रैक्शन फॉर्म में कन्वर्ट करके हम कितना आसान इजी उसको कर सकते हैं वो समझेंगे, फिर equivalent percent rate for successive percentage, जहां Percentage सक्सेसिवली दिया होता है, पहले 10% फिर 20% फिर 5%, इस तरह जब आपको सक्सेसिवली percent अप्लाई करना है तो क्या तरीका है या क्या फॉर्मूला है ये हम देखेंगे। Then percent increase, percent decrease, percent change या percent error, मतलब आपको एक की सैलरी का इंक्रीज पूछा है एज कंपेयर विद दूसरे के, वो भी in terms of percentage, percent increase in salary, percent increase in marks, percent decrease in salary, ये सब चीज़ें आप देखोगे एक फॉर्मूला के फॉर्म में, एक कंसेप्ट के फॉर्म में, एंड फिर कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन। तो यस गाइस, बिना किसी देरी के let's start, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए शुरुआत करते हैं percent. यार percent मुझे बोलने की जरूरत नहीं, क्योंकि उसके टाइटल में ही उसका मीनिंग छुपा हुआ है, percent.
ठीक है, पर मतलब पता है आपको, है ना, ऑन द बेसिस ऑफ जिसको आप पर बोलते हो, और सेंट यानी सेंचुरी। सेंचुरी क्या होती है भाई? हंड्रेड। क्रिकेट के जो फैन है उनको तो पता है जब हंड्रेड होता है तब हम सेंचुरी बोलते हैं। तो पर हंड्रेड हम हर सिचुएशन को एक सेम प्लेटफॉर्म पर लेकर आते हैं ऑन द बेसिस ऑफ हंड्रेड। भाई सात सौ मिले हैं चौदह सौ में से, वो मत बता, सौ में से कितने वो बता। पाँच सौ मिले हैं आठ सौ में से, वो मत बता, सौ में से कितने ये बता। मतलब हम क्या करते हैं, हर भिन्न भिन्न अलग अलग सिचुएशन को एक सेम प्लेटफॉर्म पे लेके आते हैं, और वो सेम प्लेटफॉर्म यानी क्या, पर हंड्रेड, पर सेंट। ठीक है, तो यस गाइज, इसलिए हंड्रेड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है जब भी आप percent की बात करो, है ना। तो सिंपल सी बात है, मैं अगर बात करूँ स्टूडेंट ए और स्टूडेंट बी की, मान लो स्टूडेंट ए को मिले हैं तीन सौ मार्क, स्टूडेंट बी को मिले हैं चार सौ मार्क। अगर मैं बोलूँ बताओ दोनों में से कौन इंटेलिजेंट है, आप बोलोगे सर हम बता ही नहीं सकते। जिसको ये बेसिक नहीं पता वो बोलेगा सर बी इंटेलिजेंट है। जिसको थोड़ा बहुत चीज़ें पता है वो बोलेगा कि सर रुको रुको रुको, ये अधूरी इंफॉर्मेशन है, हम बता नहीं सकते, है ना। आप में से काफ़ी लोगों को लगा होगा कि सर बी है तो उन्होंने अपनी एनालिटिकल स्किल और बढ़ाओ, थॉट प्रोसेस और बढ़ाओ। दूसरा बच्चा जो बोल रहा होगा कि नहीं सर यहाँ पे हम नहीं बता सकते क्योंकि हमें दोनों के मार्क्स तो पता है बट आउट ऑफ व्हाट ये नहीं पता, आउट ऑफ व्हाट ये नहीं पता। तो अगर मैं आपको बोल दूं कि ये तीन सौ मार्क मिले हैं छह सौ में से और ये चार सौ मार्क मिले हैं हजार में से, तीन सौ mark out of six hundred, four hundred mark out of thousand. तो गाइज क्या अभी भी आप बोलोगे कि सर ये इंटेलिजेंट है या ये इंटेलिजेंट है? रुको, अब हम अब हम क्या कर सकते हैं, कंपेयर करना थोड़ा सा मुश्किल हो गया। इस डेटा को देखकर कंपेयर करना मुश्किल हो गया। अब हमें डेटा क्या निकालना होगा, इन दोनों को कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाना होगा। यार कॉमन प्लेटफॉर्म तो आप बहुत अच्छी समझते हो ना, आप जो एंट्रेंस की प्रिपरेशन कर रहे हो cat या कोई भी ओमेट, वो क्या है, वो भी तो एक कॉमन प्लेटफॉर्म है जिसमें वो सब आ जाओ सारे इंजीनियर्स, आ जाओ सारे बीकॉम एस्पिरेंट्स, आ जाओ सारे बीबीए करने वालों, आ जाओ सारे फार्मेसी करने वालों, आ जाओ सारे बीएससी करने वालों, और दिखा दो अपना स्किल यहाँ पर। क्योंकि बीकॉम में आपका अगर मान लो cat में आपको आपके क्वालिफिकेशन यानी आपके ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर के percent के हिसाब से अगर एडमिशन देने लग जाए तो फिर यार ये तो बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। जो कोर्स बहुत ईजी उसमें बहुत अच्छे percent आ रहे हैं, जो कोर्स टफ है बंदे में दम है लेकिन फिर भी टफ कोर्स इसलिए कम percent आए, लेकिन हम ज़्यादा percent वाले को अगर एडमिशन दे देंगे तो ये नाइंसाफ़ी, इसलिए तो ये क्या बनी, एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट बनी। आ जाओ भाई सब, है ना, आ जाओ। तो फिर इसमें क्या है, सारे अलग अलग स्पेसिफिक मतलब जो स्पेशलाइजेशन है, है ना, सारे अलग अलग स्पेसिफिक फील्ड्स के जो स्टूडेंट्स है सब आते हैं, अपना कैलिबर दिखाते हैं और जो सही एस्पिरेंट है वो बाजी मार जाता है। तो यही है गाइस, यहाँ पे सिर्फ तीन सौ देखकर चार सौ देखकर आप डिसीजन नहीं ले सकते, आपको देखना होगा कि किसमें से है भाई।
इसने 600 मार्क की एग्जाम दी तब 300 मिले, इसने 1000 मार्क की एग्जाम दी तब 400 मिले। तो यार इन दोनों का कंपैरिजन फिलहाल क्या है, वैलिड नहीं है। अभी इसको कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाना होगा और वो कॉमन प्लेटफॉर्म मतलब ही क्या होता है, percent. वो कॉमन प्लेटफॉर्म मतलब ही होता है percent. तो बस क्या करना होता है, किसी भी percent, अगर फ्रैक्शन को percent में कन्वर्ट करना है, ये क्या हुआ, एक फ्रैक्शन हुआ 300 आउट ऑफ 600, है ना, ये क्या हुआ, एक फ्रैक्शन हुआ 400 आउट ऑफ 1000। तो इसको अगर हमें कन्वर्ट करना है तो सिंपली क्या कर लो, इंटू 100। किसी भी फ्रैक्शन को अगर percent में कन्वर्ट करना है guys, simply multiplied by 100। Fraction to percent convert ऐसा ही होगा। ए बाई बी दिया है, अगर उसको percent में करना है तो ए बाई बी इंटू 100, पत्थर की लकीर, ठीक है। तो यस गाइज, अब देख लो ये कितना हुआ, ये वन बाई टू और इंटू ये fifty percent, one by two into hundred कितना हुआ, फिफ्टी percent, और ये सीधा क्या हुआ, फोर्टी percent. एक दो तीन, एक दो तीन खटा, four into ten, forty percent. तो अब बताओ ज़्यादा इंटेलिजेंट कौन है, ए। तो जिसने सिर्फ 300-400 देखकर डिसीजन ले लिया होगा, अब वो क्या हुआ, अब वो सम-, समझा होगा यार ये थोड़ी अंधाधुंध बात हो गई थी, हमने पूरी सिचुएशन को तो समझा ही नहीं। फिर सिचुएशन पता चली कि इसको 600 में से इसको 1000, हाँ दोनों को अगर 600 600 में से होते या 1000 1000 में से होते, बेस सेम होता तो फिर आप बोल सकते बी इंटेलिजेंट है, लेकिन बेस अलग है, और जब बेस अलग है तो कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाना होगा, और वो कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाने के तरीके को बोलते हैं percent. बहुत बेसिक से, मतलब I don't think कि इससे ज़्यादा और कोई बेसिक हो सकता है इस चीज़ का। तो इतने बेसिक से आपको बता दिया है तो खत्म, अब आप बोल सकते हो। तो इसी तरह गाइस जब अलग-अलग भिन्न भिन्न सिचुएशन होती है तो उन सबको एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाना ये काम है percent का, जिससे आप कंपैरिजन कर सको। अच्छा इधर 70%, इधर 80%, इधर 90%, तो ज़्यादा प्रॉफिटेबल डील कौन सा है, 90%, है ना। क्योंकि ये percent जब हम बोलते हैं तो हमें बोलने की भी जरूरत नहीं कि तीनों का बेस क्या है, जरूरत ही नहीं है, क्योंकि अगर percent बोल रहे हो तो तीनों का बेस एक ही है, पर हंड्रेड पर हंड्रेड पर हंड्रेड, नाइन्टी percent हमें दिख रहा है। जब मैं आपको सिर्फ 300 मार्क 400 मार्क बोलूंगा तो आपको बेस देना जरूरी है, है ना। लेकिन जब मैं percent बोलूंगा तो सबका कॉमन बेस 100 है और उसके हिसाब से जो आपका डिसीजन है आप आराम से ले सकते हो। तो यस, ये हुआ percent का एक बेसिक कंसेप्ट। अब बिना किसी देरी के मैं आपको बताता हूँ स्मार्टेस्ट अप्रोच। तो गाइस वैसे तो पता है जब पूरा नंबर होता है ना उसको हम हमेशा 100% मानते हैं, एंटायर कंप्लीट नंबर मतलब 100%। मतलब अगर मैं बोल दूँ आपको कि कंप्लीट नंबर है 3980, इसको हम हमेशा बोलेंगे 100%, 100%। जब भी आपको ये चीज़ तो पता है कि अगर मुझे percent निकालना है, मान लो मुझे ए के percent निकालना है, तो न्यूमरेटर में ए के मार्क आ जाएंगे, डिनोमिनेटर में टोटल, और अभी मैंने आपसे कहा कि percent निकालना है तो इंटू हंड्रेड क्या है, पत्थर की लकीर, तो इंटू हंड्रेड यहाँ आ जाएंगे। ये हुआ ए के percentage. मान लो अगर मुझे बी के percent निकालना है, ए के निकालना है तो न्यूमरेटर में ए के मार्क्स है, अगर बी के निकालना है तो न्यूमरेटर में बी के मार्क आ जाएंगे, यानी जिसके percent निकालना है न्यूमरेटर में वो होता है। ए तो ए आया, बी तो बी आया, अपॉन टोटल।
इंटू हंड्रेड। तो ये एक percent का बेसिक ढांचा, बेसिक स्ट्रक्चर है। तो गाइस अब ये percent निकालने की एक सिंपल सी फॉर्मूला है, लेकिन हम इसको भी और इजी कैसे कर सकते हैं? कंप्लीट नंबर को आप हमेशा हंड्रेड percent बोलो। तो अगर मान लो आपको किसी ने टेन percent निकालने बोला है तो इसका सिंपल रूल है गाइस। अब टेन percent अगर हमें निकालना है थ्री नाइन एट जीरो का, मतलब ten percent off ten ten percent off three nine eight zero. तो गाइस एक चीज़ ये भी समझना कि जब मुझे टेन percent निकालना है तो टेन percent ये सिंबल जो भी है ना, इसको हटाने के लिए हमेशा हंड्रेड अपॉन हंड्रेड लेना होता है, ठीक है। मतलब अगर टेन percent है, यानी किसी फ्रैक्शन को percent में करना है तो मैंने क्या कहा, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। जैसे कि पिछले स्लाइड में आपने देखा, इन दो फ्रैक्शन को, इन दो फ्रैक्शन को आपको कन्वर्ट करना था percent में, तो आपने मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड किया, है ना। और उसी तरह अगर percent को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो डिवाइड बाय हंड्रेड। जैसे percent है टेन percent, इसको मुझे फ्रैक्शन में करना है तो डिवाइड बाय हंड्रेड। इन शॉर्ट ये percent सिंबल हटाने के लिए अपॉन हंड्रेड होता है। बहुत बेसिक से बता रहा हूँ, I know आप में से बहुत लोग बोलेंगे अरे सर क्या बता रहे हो आप, ये तो हमको स्कूल से बताया, लेकिन प्रॉमिस है ना यार, फाउंडेशन है, स्क्रैच से उठाएंगे तो वही पूरा कर रहे हैं, ठीक है। तो जीरो जीरो कटा और ये जीरो जीरो भी कटा, तो आंसर क्या आया थ्री नाइन्टी एट। बट क्या हर बार ये करने की जरूरत है जब आपको टेन percent बोला जाएगा? नहीं। तो एक सिंपल सा स्मार्ट अप्रोच याद रखो गाइस कि पूरा नंबर यानी हंड्रेड percent, तो उसका टेन percent पता है क्या होता है, आखिरी डिजिट के पहले डेसिमल, आखिरी डिजिट के पहले डेसिमल। जैसे थ्री नाइन्टी एट में लास्ट डिजिट कौन है, जीरो, उसके पहले डेसिमल दे दो, मतलब three ninety eight point zero, point zero नहीं भी लिखा तो चलेगा, ये हुआ टेन percent. वन percent मतलब क्या होता है, तो वन percent मतलब दो डिजिट के पहले डेसिमल, तो यहाँ दो डिजिट कौन है, जीरो एट, तो थर्टी नाइन जीरो एट के पहले डेसिमल। तो गाइज अगर मैं इस नंबर का थ्री नाइन एट जीरो, इस नंबर का अगर इसको मैं एंटायर कंप्लीट नंबर मानूं हंड्रेड percent, तो उसका टेन percent यानी एक डिजिट लास्ट डिजिट के पहले डेसिमल, वन percent यानी लास्ट टू डिजिट के पहले डेसिमल, थर्टी नाइन पॉइंट एटी, है ना। तो ये छोटी छोटी बातें समझो। फिफ्टी percent मतलब क्या, फिफ्टी percent मतलब उसका हाफ, तो इसका हाफ ले लो, आपको मिलता है फिफ्टी percent. तो इसका हाफ क्या हुआ, तो यार सिंपल है, इसको डिवाइड बाय टू, वो तो मनी मन कर सकते हो, वन नाइन नाइन जीरो, ठीक है। तो फिफ्टी percent, अब ये हंड्रेड एंटायर नंबर अगर हंड्रेड percent है, हमें फिफ्टी percent चाहिए, इसका आधा ले लो। फाइव percent चाहिए तो ये रहा टेन percent, इसका आधा ले लो, है ना। तो आपको फाइव percent मिल जाएगा गाइस। फाइव percent यानी इसका आधा, तो कितना हुआ वन नाइन नाइन। या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हो जो फिफ्टी percent है उसका टेन percent ले लो। फाइव percent मतलब क्या, जो फिफ्टी percent है उसका टेन percent, क्योंकि आखिरी डिजिट के पहले डेसिमल देखो बराबर वन नाइन्टी नाइन। या फिर जो टेन percent है उसका हाफ ले लो, हंड्रेड percent का हाफ फिफ्टी percent, टेन percent का हाफ फाइव percent. तो ये छोटी छोटी बातों से आप बड़े बड़े कैलकुलेशन आराम से कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको मैं बोलूँ फाइंड थर्टी नाइन percent of four eighty, तो जनरली जो ट्रेडिशनल कन्वेंशनल सोच वाला स्टूडेंट होता है वो क्या करता है, ओ हो हो thirty nine upon hundred into four eighty, sir ji zero zero कटा, तो अब हम thirty nine into forty eight करेंगे, अपॉन टेन कर देंगे। क्यों थकते हो, सिंपल है, मैंने आपसे कहा है कि आपको टेबल भी कब तक याद रखना है, वन टू थर्टी तक, है ना। तो यार इतना क्यों कर रहे हो, सिंपल है, थर्टी नाइन percent बोला है ना। तो देखो, देखो एक साइकोलॉजी बताता हूँ मैं किसी भी एस्पिरेंट की, बोर्ड मास में मतलब आप अगर चार बेसिक कैलकुलेशन पकड़ो, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, तो आप अपने आप से पूछो कि बचपन से लेकर अब तक आपको इन चारों में से सबसे अच्छा कौन सा लगता है, एडिशन, फिर उसके बाद सब्ट्रैक्शन, फिर उसके बाद मल्टीप्लिकेशन एंड सबसे लास्ट डिवीजन। तो यार ये मल्टीप्लिकेशन करने से बेटर या कोई डिवीजन करने से बेटर आप क्या कर लो, थर्टी नाइन percent को आप ऐसा लिख सकते हो forty percent minus one percent, खत्म। तो इस नंबर का forty percent minus one percent कर दो, आपको थर्टी नाइन percent मिलेगा। और फोर्टी percent निकालना क्या टफ है यार, मैंने आपसे कहा किसी भी नंबर का टेन percent मतलब क्या, आखिरी डिजिट के पहले डेसिमल, तो टेन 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 चार बार ऐड करो, एडिशन करना इजी लगता है। या फिर उससे भी इजी, फोर्टी percent को आप ऐसा भी लिख सकते हो fifty percent minus ten percent और minus one percent as it is. देखो fifty minus ten forty, forty minus one thirty nine percent, और फिफ्टी percent तो ईजी ना यार, अब आप ही बता दो फिफ्टी percent. अब ये आपको समझाना इसलिए बोर्ड पे कर रहा हूँ, अदरवाइज ये चीज़ें फिर मन में हो जाती है, एक बार प्रैक्टिस पे होल्ड हो गया तो। गाइस बने रहो। तो यार इसका फिफ्टी percent कितना हुआ, आधा, तो इसका आधा कितना हुआ टू फोर्टी। अगेन इसका टेन percent, मैंने कहा किसी भी नंबर का टेन percent यानी आखिरी डिजिट के पहले डेसिमल फोर्टी एट, और अगेन इसका वन percent तो लास्ट टू डिजिट के पहले डेसिमल फोर पॉइंट एट, फिनिश। तो इनका सब्ट्रैक्शन कर लो guys, two forty minus forty eight कितना हुआ, चालीस गया आठ गया one ninety two minus four point eight, तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन हुआ। अब इन दोनों का सब्ट्रैक्शन कर लो, फोर पॉइंट एट माइनस कर लो तो टू, ठीक है, तो दो सेवन एट वन, तो one eighty seven point two is the answer guys. तो अगर आपको thirty nine percent of four eighty लेना है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करते फिर टेन से डिवाइड करते आपने मन ही मन क्या किया कि यार थर्टी नाइन मतलब fifty minus ten minus one, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि डायरेक्ट फोर्टी, फोर्टी मतलब क्या, इसका टेन percent कितना हुआ फोर्टी एट, ये हुआ टेन percent, तो फोर्टी percent मतलब चार बार एडिशन, तो फोर्टी एट का चार बार एडिशन कितना होता है वन नाइन्टी टू, और उसमें से माइनस कर दो अब क्या वन percent, फोर्टी percent यानी हमने चार बार टेन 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 percent को ऐड किया तो यह वन नाइन्टी टू और उसमें से वन percent यानी फोर पॉइंट एट माइनस कर लो, फिर से वही बात है ना, one ninety two minus four point eight, one eighty seven point two, समझे। जैसे बड़े बड़े कैलकुलेशन आप ऑन द स्पॉट कर सकते हो यार, इसमें बहुत सी चीज़ें वैदिक मैथ्स की आएंगी, धीरे धीरे हम सब सेशंस आपको बताएंगे, है ना। तो यस forty eight percent, again guys forty eight percent को ट्रेडिशनल अप्रोच से करोगे, फोर्टी एट percent यानी मैंने कहा आपको percent सिंबल को हटाना है तो अपॉन हंड्रेड ऑफ यानी इंटू सेवन ट्वेंटी, तो सिंपल यार इतना क्यों कर रहे हो, है ना, जीरो जीरो कटा फिर इनका मल्टीप्लीकेशन अपॉन टेन, तो बेटर वे फोर्टी एट percent मतलब ही क्या हुआ fifty percent minus two percent, two percent यानी क्या, जो भी वन percent आएगा, वन percent तो आप सीख गए हो स्मार्ट अप्रोच, उसका डबल कर लेना, डबल करना ईजी लगता है। तो यस इसका फिफ्टी percent कितना हुआ थ्री सिक्सटी माइनस, अब यार इसका वन percent कितना है, इसका वन percent है सेवन पॉइंट टू, तो उसका डबल कर लो फोर्टीन पॉइंट फोर और इनका माइनस कर लो यार, इनका माइनस कर लेना, आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, so three forty three point six, three forty, sorry, three forty five point six बराबर है ना। तो सिंपल है यार, सेवन ट्वेंटी का फोर्टी एट percent आपने लेना था, fifty percent minus two percent, fifty यानी आधा, तो इतना मल्टीप्लिकेशन से आप बच गए। और जैसे जैसे आप ये प्रैक्टिस में लाओगे ना, आपका अल्टीमेटली उस पर हाथ साफ होना और भी ज़्यादा, यानी आप, मैंने कहा ना पेन और पेपर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो चीज़ आ जाएगी। नाउ नेक्स्ट 99 percent, ये तो और भी आसान यार, मतलब आप ट्रेडिशनल अप्रोच से करोगे 99 अपॉन हंड्रेड इंटू थ्री फिफ्टी, अरे रे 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 रे, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको अपॉन फिर टेन, इससे तो बेटर ये हम क्या करेंगे हंड्रेड percent, हंड्रेड percent मतलब क्या होता है खुद वो नंबर, ठीक है, माइनस वन percent फिनिश। तो यार हंड्रेड percent यानी थ्री फिफ्टी माइनस वन percent यानी थ्री पॉइंट फाइव, बस माइनस कर दो, आंसर आ गया। तो three forty six point five is the answer, three forty six point five is the answer. कोई भी डाउट होगा गाइस पूछो, कोई भी डाउट डन पूछो कहा कमेंट में ऑफ कोर्स, है ना। और क्लियर तो चमका भी बोल दिया करो यार। तो यस गाइस, तो ये था बेसिक percent का एक नॉलेज, एक स्मार्ट अप्रोच। अब धीरे धीरे थोड़ी सी पेस बढ़ा रहा हूँ। तो नेक्स्ट कंसेप्ट है आपका कि कैसे आप फ्रैक्शन को स्मार्टली ब्यूटीफुली यूज कर सकते हो ऐसे हेवी percentage जब डेसिमल में आते हैं। तो फ्रैक्शन का यूज देखो कितना बेस्ट होगा। मतलब गाइज अभी तो यार खैर ठीक था, थर्टी नाइन percent ये चीज़ आप सीख गए है ना, four eighty, forty four percent of something, ये चीज़ें आप सीख गए हो आप, है ना। तो ये चीज़ें आप कहीं तो कर भी लोगे, कन्वेंशनल से करो या जो मैंने अभी बताया उससे करो, ठीक है, ज़्यादा कुछ इतना टाइम का फर्क नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा टाइम बचेगा लेकिन पक्का अगर स्मार्ट से करो तो। बट गाइज अगर ऐसी चीज़ आ जाए फाइंड 83.33% ऑफ समथिंग, ठीक है, मान लो 380, या ऐसी चीज़ आ जाए फाइंड 22.22% ऑफ 380 या 28.56% ऑफ 380। यार अब इसको तो सोचो कि कन्वेंशनल अप्रोच से 83.33 अपॉन 100 इंटू 380, फिर इनका मल्टीप्लिकेशन, फिर एक ज़ीरो ज़ीरो गया, फिर भी इनका मल्टीप्लिकेशन अपॉन 10, क्या करना सही है? और स्मार्ट अप्रोच भी आप कहाँ तक यूज़ करोगे यार, 80% के लिए आप चलो 50 प्लस 10 प्लस 10, फिर 3% के लिए 1 1 1 तीन बार कर लिए, लेकिन पॉइंट थ्री थ्री भी तो है। तो बेस्ट गाइज अब इन percent फॉर्म जो डेसिमल में है लेकिन जो एक ऐसे डेसिमल फॉर्म में है जिसका सिंपल फ्रैक्शन फॉर्म में बहुत इजीली कन्वर्ट हो जाता है, उस चीज़ को समझेंगे। अब ये चार्ट है आपके लिए सबसे बेहतरीन। तो यस, आपको सेशन नोट्स मिल जाएँगे, तो ये चार्ट आपके साथ रहेगा, इसको सेव कर लेना। मैंने जैसे आपसे कहा पूरा नंबर यानी हंड्रेड percent है, तो उसी को फ्रैक्शन फॉर्म में हम क्या बोलेंगे, 1।
कंप्लीट नंबर को हम फ्रैक्शन फॉर्म में क्या बोलेंगे, वन। फिफ्टी percent यानी आधा आता है, ये मैं आपको बोल चुका हूँ। आगे बढ़ते हैं, वन बाय थ्री मतलब thirty three point three three percent होता है गाइस। देखो मैंने अभी थोड़ी देर पहले, अब बोलोगे सर कैसे वन बाय थ्री मतलब thirty three point three three होता है, या thirty three point three three अगर आपको percent किसी भी वैल्यू का निकालना है, जैसे thirty three point three three percent of, uh, seven twenty nine. अब इसको ट्रेडिशनल अप्रोच से मैंने जैसे कहा thirty three point three three upon hundred into seven twenty nine, ये घाटे का सौदा मत करना। Thirty three point three three percent को फ्रैक्शन फॉर्म में वन बाई थ्री बोला जाता है, यानी thirty three point three three percent मतलब ही क्या, वन बाई थ्री, ऑफ मतलब क्या, इंटू, ये तो आपको पता है सेवन ट्वेंटी नाइन फिनिश, थ्री से इसको डिवाइड कर देना guys, two forty three is the answer. Two खोदा पहाड़ निकला चूहा, मतलब इतना मल्टीप्लीकेशन अगर आप करते थे, निकाल लो कैलकुलेटर, चेक कर लो, thirty three point three three into seven twenty nine upon hundred, exact answer मिलेगा टू फोर्टी थ्री। लेकिन हमने कैलकुलेटर से भी फास्ट, जब तक आप टाइप करोगे तब तक आंसर आ गया। सिर्फ पता क्या होना जरूरी है कि thirty three point three three percent को ही फ्रैक्शन फॉर्म में वन बाई थ्री बोला जाता है। कैसे मैं बताऊंगा प्रूफ करके, या वन बाई थ्री को ही thirty three point three three percent बोला जाता है। ठीक है, तो बस ये करना मुश्किल था, हमने उसको वन बाई थ्री बोल दिया, ऑफ यानी into seven twenty nine, three से डिवाइड किया, आंसर आ गया। चमका गाइस। देखो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि किसी भी फ्रैक्शन को percent में कन्वर्ट करना है तो इंटू हंड्रेड होता है। जैसे मुझे वन बाय थ्री, ये क्या है, फ्रैक्शन है, इसको अगर मुझे percent में, आपको यही चेक करना है ना कि यार वन बाय थ्री को thirty three point three three percent क्यों बोलते हैं, तो मैंने आपसे कहा कि किसी भी फ्रैक्शन को अगर percent में कन्वर्ट करना है तो इंटू हंड्रेड करो। देखो मैंने इंटू हंड्रेड किया और अब जब थ्री इसको डिवाइड करेगा गाइस तो देखो एग्जैक्ट क्या आ रहा है, thirty three point three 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 percent into one, same रहा। समझ रहे हो? कोई भी डाउट किसी को, एकदम आसान है ना। तो सिंपल गाइस, अगर two by three, two by three को अगर मैं percent फॉर्म में कन्वर्ट करूं तो फिर से देखो क्या हुआ, ये thirty three point three three into two यानी sixty six point six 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 six, जिसको हम क्या बोल देते हैं sixty six point six seven percent. तो बस ये चीज़ें याद होना ज़रूरी है। अब जो बता रहा हूँ ना ये चीज़ें बस याद रख लो, और ये आपको रटना नहीं है, पैटर्न को फॉलो करना है। Yes guys, this is all about pattern, maths is all about pattern. तो पैटर्न को याद रखो, हर चीज़ आपको खुद ब खुद याद होना शुरू हो जाएगा। और फिर प्रैक्टिस तो है ही, प्रैक्टिस रुकी तो ये आप कुछ भी कर लो आप चैंपियन नहीं बनोगे। जैसे ड्राइविंग क्लास आप चार बार लगा लो, लेकिन अगर खुद एक बार चलाने हाथ में नहीं लोगे तब तक आप ड्राइविंग नहीं सीखोगे, या वीडियो देख के स्विमिंग नहीं सीखोगे, है ना। आपको उतरना पड़ेगा। उसी तरह मैथ्स में एक्सपर्ट बनना है तो आपको खुद को उतरना पड़ेगा, यानी कि सेल्फ प्रैक्टिस भी करनी होगी। तो जो सेशन अटेंड करते हो वो क्वेश्चन, डीपीपी के क्वेश्चन प्रैक्टिस में लो, नहीं आया तो टेंशन नहीं, डीपीपी के सॉल्यूशंस हम ला ही रहे हैं और लाएंगे, है ना। तो गाइस वन बाय थ्री यानी थर्टी, अब ये समझ लो बस, वन बाय थ्री यानी थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री होता है, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन होता है, दिस इज प्रूवन। कैसे मैंने बताया भी आपको। तो ये हुआ डेसिमल के कुछ percent. अगेन देखो ये हुआ वन, ये अपॉन टू की series, again one by three, two by three, तो आगे क्या आएगा three by three, three by three यानी वन यानी हंड्रेड percent, इसलिए वो मैंने नहीं बताया। अब किसकी सीरीज हुई, अपॉन फोर की, अपॉन टू की हो गई, अपॉन थ्री की हो गई, अब अपॉन फोर। अपॉन फोर में गाइज वन बाय फोर यानी हमेशा पच्चीस percent होता है, करके देख लेना। वन बाय फोर को अगर मुझे percent में कन्वर्ट करना है, इंटू हंड्रेड डिवाइड कर लो, एग्जैक्ट आपको ट्वेंटी फाइव percent मिलेगा। तो यस टू बाई फाइव यानी देखो टू बाई फाइव यानी क्या होता है, वन बाई टू यानी आधा, पचास percent लिखा है बराबर, थ्री बाई फोर यानी पचहत्तर percent. और मैंने कहा ना इनको रटना नहीं, पैटर्न समझो बस, पहला अगर आपको याद रहा ना तो उसके ही सेम डिफरेंस से चीज़ें बढ़ती है। जैसे पहला पच्चीस percent है तो अगला क्या होगा पचास, सेवेंटी फाइव, यानी देखो यहाँ पच्चीस पच्चीस से बढ़ रही है, या thirty three point three three से बढ़ रही थी, या पच्चीस पचास पचहत्तर और hundred, four by four. Same ये फाइव की सीरीज अपॉन फाइव, तो वन बाई फाइव को percent में हमेशा ट्वेंटी percent होगा, two by five forty percent, देखो बीस बीस से बढ़ रही है, थ्री बाई फाइव तो जहां पर भी आपको सिक्सटी percent बोला है, लेकिन खैर ठीक है सिक्सटी percent तो वैसे ईजी है, डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हो, twenty five percent seventy five percent direct भी अप्लाई कर सकते हो, लेकिन फिर भी आप इसको ईजी करना चाहो तो सिक्सटी percent की जगह थ्री बाई फाइव बोल दो, ट्वेंटी फाइव percent की जगह वन बाई फोर बोल दो। बट ये चीज़ खासकर यूज होगी तब जब ये डेसिमल में चीज़ें हो, है ना, तो इनके लिए तो खैर ठीक है, twenty forty sixty eighty and hundred. Guys upon six की सीरीज देखो, जैसे अपॉन थ्री बहुत काम की है क्योंकि यहाँ सारे डेसिमल है, है ना, उसी तरह अपॉन सिक्स की वन बाय सिक्स होता है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स, और बस इसी डिफरेंस से अब आगे बढ़ेगा। One by six sixteen point six six, two by six thirty three point three three, simple है, टू बाई सिक्स मतलब ही क्या हुआ वन बाई थ्री, और वन बाई थ्री है thirty three point three three, three by six यानी वन बाई टू यानी फिफ्टी percent, फोर बाई सिक्स यानी टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री कितना है sixty six point six seven, and five by six यानी एटी थ्री पॉइंट थ्री थ्री। यानी गाइज थोड़ी देर पहले मैं आपको बताया था ना eighty three point three three percent of something, तो अगर आपको पता है कि eighty three point three three percent को फाइव बाई सिक्स बोला जाता है, तो अब आप ही बताओ क्या रहा टफ। Eighty three point three three percent को क्या बोला जाता है फाइव बाई सिक्स ऑफ इन जो भी नंबर है। तो आराम से हम फाइव से पहले मल्टीप्लाई करके सिक्स से डिवाइड कर सकते हैं, सिक्स से डिवाइड करके जो आया एटी को उसको फाइव से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ईजी हो गया ना, समझ रहे हो। तो यस ये सिक्स की सीरीज, फिर सेवन की सीरीज भी बहुत बढ़िया क्योंकि सारी डेसिमल में है। देख लो जो डेसिमल वाली है वो बहुत काम की। तो अपॉन सेवन में फोर्टीन पॉइंट यानी फोर्टीन का टेबल है, देखो फोर्टीन वन ज़ार फोर्टीन, फोर्टीन टू ज़ार twenty eight, forty two, fifty six है, लेकिन वो कैरियर की वजह से फिफ्टी सेवन हुआ, फोर्टीन फाइव ज़ार सेवेंटी कैरियर की वजह से सेवेंटी वन हुआ, फोर्टीन सिक्स ज़ार एटी फोर कैरियर की वजह से एटी फाइव। तो लगभग जहां पर भी आपको फोर्टीन की सीरीज दिखे।
फोर्टीन की सीरीज, तो समझ जाओ ये अपॉन सेवन की सीरीज है, है ना। जैसे 16.6 के डिफरेंस से 16.66, 33.33, ऐसे 83.33 तक अपॉन सिक्स की सीरीज। तो अपॉन सेवन की सीरीज क्या है ये 14.28, 28.57, 42.85 एंड सो ऑन। 14 का टेबल अगर आपको लगभग दिखे तो अपॉन सेवन दिमाग में लाओ। मतलब अगर आपको किसी ने भी बोला कि 28.57% ऑफ 343, आप तुरंत क्या बोलोगे, अच्छा 28.57, 14 का टेबल, अच्छा ये अपॉन सेवन की सीरीज है, ये अपॉन सेवन की सीरीज है। एंड 14 टू ज़ार ट्वेंटी एट यानी two by seven, fourteen one ज़ार वन बाई सेवन, फोर्टीन टू ज़ार टू बाई सेवन। तो देखो फोर्टीन टू ज़ार ट्वेंटी एट बराबर ये टू बाई सेवन है, ऑफ यानी इंटू थ्री फोर्टी थ्री, खेल खत्म, सेवन फोर ज़ार सेवन नाइन ज़ार, forty nine into two ninety eight is the answer. जो तो कैलकुलेटर से फास्ट हो गया कि नहीं, अगर आपको ये चीज़ें पता हो तो। Now one by eight, again eight की सीरीज भी क्या है, 12.5% से बढ़ रही है। पहला 12.5, फिर टू बाई एट यानी वन बाई फोर मतलब twenty five percent, three by eight thirty seven point five percent, four by eight यानी फिफ्टी percent क्योंकि आधा होता है, फाइव बाई एट सिक्सटी टू। देखो ये नए नए percent समझो जो खास डेसिमल में आ रहे हैं, है ना, इन चीज़ों को, और ये प्रैक्टिस के साथ, रटना नहीं है। सिक्स बाई एट यानी थ्री फोर्थ, है ना, एंड सेवन बाई एट यानी eighty seven point five percent. Guys अब अपॉन नाइन और अपॉन इलेवन की सीरीज बहुत बढ़िया है, ये दोनों को मैं एक दूसरे के साथ आपको रिलेट करके बताता हूँ। अपॉन टेन पहले देख लो, अपॉन टेन में तो कुछ नहीं, वन बाई टेन यानी ten percent, two by ten यानी twenty percent, three by ten यानी थर्टी percent एंड सो ऑन। तो वो तो खैर ईजी है, ये तो आप डायरेक्ट भी अप्लाई करो तो टेंशन नहीं, फ्रैक्शन में करने की कोई ज़रूरत भी नहीं। हाँ, लेकिन अपॉन नाइन की सीरीज एंड अपॉन इलेवन की सीरीज बिल्कुल एक दूसरे से अपोजिट है। गाइज अपॉन नाइन की सीरीज में देखो सारे डेसिमल है, लेकिन डेसिमल में आपको क्या दिख रहा है, 11 की पावर। यस गाइज, 11, सॉरी 11 का टेबल, 11 का टेबल। तो यस गाइज यहाँ देखो 11.11 यानी 11 वन ज़ार इलेवन, इलेवन टू ज़ार ट्वेंटी टू, इलेवन थ्री ज़ार थर्टी थ्री, फोर्टी फोर, फिफ्टी फाइव। 11 का टेबल अगर बाय हार्ट होगा तो ये बराबर हो गया। तो गाइस जहां पर आपको डेसिमल percent 11 का टेबल दिखे, 11 का, जैसे कि पिछले एग्जांपल में मैंने आपको बताया था, यहां पर देखो है ना 22.22, ये क्या है 11 का टेबल। जैसे आपको 11 का टेबल दिखे ये अपॉन नाइन की सीरीज, 11 का टेबल दिखा रे दिखा अपॉन नाइन की सीरीज है, और 9 का टेबल दिखा रे दिखा वो 11 का सीरीज है, ठीक है। तो ये तो 11 का टेबल है अपॉन नाइन, और ये इलेवन टू ज़ार ट्वेंटी टू यानी two by nine of three eighty, इतना ईजी हो गया। तो यस गाइज देखो इलेवन वन ज़ार टू ज़ार थ्री है तो इलेवन थ्री ज़ार थर्टी थ्री, फोर है इलेवन फोर ज़ार फोर्टी फोर, फाइव है इलेवन फाइव ज़ार फिफ्टी फाइव, ऐसे करते करते नाइन बाय नाइन यानी नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन नाइन मतलब ही हंड्रेड percent. एंड गाइज 11 में देखो 9 की सीरीज है, 9.09, 18.88, 27.27, 36.9 वन ज़ार, नाइन टू ज़ार, नाइन थ्री ज़ार, फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन, एंड इलेवन बाई इलेवन क्या हो जाएगा नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन नाइन, मतलब ही हंड्रेड percent है ना, 1।
तो गाइस देखो जैसे मैंने आपको दिखाया था, अगेन जब भी आपको 28.56, ये क्या है 28 दिखा मतलब अपॉन सेवन एंड फोर्टीन टू जार। उसी तरह अगर आपको मान लो अगर ऐसा कुछ दिखा 45.45%, मुझे बताओ ये क्या दिख रहा है 9 के टेबल में, तो 9 का टेबल यानी 11 और नाइन फाइव जार यानी फाइव बाई इलेवन ऑफ जो भी है। इतना आसान है मेरे भाइयों दोस्तों, तो फटाफट इसको करो, फटाफट इसको करो, फिर कुछ क्वेश्चंस लेंगे मजेदार, फटाफट इसको करो। अगेन 83.33% मतलब ये आपके लिए सब क्या है होमवर्क। 83.33% मतलब क्या होता है फाइव बाय सिक्स, अभी बताया था 216, 62 पॉइंट अभी हमने देखा था क्या होता है फाइव बाय एट ऑफ 640। फिर ये 66.66 यानी 2/3 ऑफ 270 कैलकुलेट कर लेना। 28 मैंने कहा अपॉन सेवन, वो भी टू बाय सेवन ऑफ 980। 55 क्या है 11 का टेबल है, तो 11 का टेबल यानी अपॉन 9 और 11 फाइव ज़ार फिफ्टी फाइव यानी फाइव बाय नाइन। बस डायरेक्ट 9 से नाइन वन ज़ार नाइन फाइव ज़ार nine zero, fifteen five ज़ार सेवन फिफ्टी, सेवन फिफ्टी आंसर। इतना चुटकियों में आंसर आएगा गाइज यूजिंग फ्रैक्शन फॉर्म, है ना। एंड अगेन ये किसका 9 का टेबल है, तो 9 का टेबल यानी अपॉन 11 और नाइन सेवन ज़ार यानी सेवन बाई इलेवन। तो ये कितना हुआ 1 2 0 1 20 12 सेवन ज़ार eighty four zero extra eight forty is the answer. ठीक है, तो यस गाइज ये आपके लिए वार्म अप क्वेश्चन, ट्राई कर लेना इसको आराम से, है ना। चीज़ें कंसेप्ट आपको समझ गया। अब आते हैं कुछ वर्ड बेस्ड क्वेश्चन जिसमें स्टूडेंट डरते हैं लिटरली, लेकिन मज़ेदार। ठीक है, तो come on guys, Sunanda secured 40% mark in Hindi. Sunanda को हिंदी में 40% मार्क है, मतलब उसके मार्क percent में दिए हैं। 50% in English, then 60% in maths and 70% in science. What were his total mark if maximum mark obtained in each of these four subject was 60? मतलब गाइस ये मैक्सिमम मार्क मतलब क्या होता है यहाँ पे, maximum mark of each of the subject is 60, मतलब ये हर एक सब्जेक्ट अपॉन 60 का था, यानी आउट ऑफ 60, आउट ऑफ 60, आउट ऑफ 60, आउट ऑफ 60, यानी सुनंदा को जो हिंदी में 40% मिले वो 40% किसके है, ऑफ 60। हर एक पेपर 60 मार्क का था मैक्सिमम टोटल, उसको उस 60 के 40% मिले हैं। इंग्लिश में जो उसको 50% मिले वो किसके मिले हैं, ऑफ 60 अगेन। हर एक का सेम बोला है उसने, each of the four subject was of 60 maximum mark यानी टोटल मार्क। ठीक है, मैथ्स भी 60% ऑफ 60 एंड ये भी 70% ऑफ 60, यानी टोटल एग्जाम जो सुनंदा ने दी है वो कितने मार्क की है, चार पेपर है 60 60 60 60 के, यानी 240 मार्क्स, 240 मार्क्स की उसने एग्जाम दी है और उसको कितने मार्क आएगा इस निकाल लो।
हिंदी में कितने आएंगे आप ही बता दो। फोर्टी percent ऑफ सिक्सटी, यानी फोर्टी percent ऑफ सिक्सटी आप ओरली कर सकते हो ना यार। अब ये चीज़ें बताने की ज़रूरत नहीं है, अब इंट्रोडक्शन था इसलिए बहुत बेसिक से बताया, बट फोर्टी percent ऑफ सिक्सटी को आप ऐसे लिखोगे ना, percent यानी फोर्टी बाय हंड्रेड ऑफ यानी इंटू जीरो जीरो कटा ट्वेंटी फोर, खत्म। तो इस तरह बाकी सब कर लो। फिफ्टी percent ऑफ सिक्सटी, मैंने कहा फिफ्टी percent मतलब क्या, आधा यानी thirty. Sixty percent of sixty, thirty six, zero zero कटा, seventy percent of sixty, zero zero cut जाएगा हंड्रेड से और ये बचेगा फोर्टी टू। तो गाइज उसको टोटल मार्क कितने मिले? क्वेश्चन ने आपको क्या बोला है, what was his total mark. अच्छा टोटल मार्क ही पूछा है, है ना, मतलब मुझे लगा उसको यार ओवरऑल percent पूछा है क्या, सब्जेक्ट वाइज percent दिया है और ओवरऑल percent पूछा है क्या। तो ओवरऑल percent पूछा होता तो ये टोटल जो है, टोटल सिक्सटी सिक्सटी के चार सब्जेक्ट यानी टोटल टू फोर्टी मार्क की एग्जाम, ये काम आता, आता कब, अगर टोटल ओवरऑल percent पूछा होता तो। लेकिन उसने सिर्फ टोटल मार्क पूछा है। तो यार हिंदी के आपने percent अप्लाई किया, सिक्सटी पे मार्क निकाल लिए, इंग्लिश के निकाल लिए, मैथ्स के और साइंस के ऐड कर लो। तो इन दोनों का एडिशन क्या आया, sixty, ninety, one thirty two. So one thirty two is the answer guys. Orally कर सकते हो, है ना, कुछ था ही नहीं, हर पेपर साठ मार्क का है, हर एक के सब मार्क आपको पता थे, तो ओरली कर सकते हो। Forty percent of sixty twenty four, English में फिफ्टी percent ऑफ सिक्सटी यानी थर्टी, मैथ्स में sixty percent of sixty thirty six और साइंस में seventy percent of sixty forty two, add कर दो, one thirty two is the answer, option A. चमका guys. Next, there are three numbers such that one number is twenty percent more than the third and the second number is fifty percent more than the first. Find ratio of the number. अब आपको रेशियो तो पता है कैसे होता है, ए बाई बी। अब यहाँ पे आपको रेशियो किसका पूछा है, दो नंबर्स का, यानी first number upon second number. But guys अगर आप देखो तो पिक्चर में तीन नंबर है, पिक्चर में तीन नंबर है और हर एक एक दूसरे से रिलेटेड है, इसकी टोपी उसके सर। तो सबसे पहले आपको तीन नंबर है जिसमें से बात हो रही है वन नंबर यानी पहला नंबर जो कि twenty percent more than the, uh, third number है, twenty percent more than third number. तो आपको सबसे पहले पिक्चर में थर्ड नंबर को एज्यूम करना जरूरी है। और जब बात percent की होती है तो हम हमेशा क्या एज्यूम करते हैं, हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड पे percent अप्लाई करना ईजी होता है। तो गाइज फर्स्ट नंबर जो है, अब मैं बोलूँ वन नंबर यानी first number, first number twenty percent more than the third, तो थर्ड नंबर हंड्रेड है, उससे बीस percent ज़्यादा। तो आप ही बता दो, बच्चा भी बता देगा कि हंड्रेड का बीस percent कितना होता है, बीस ही होता है। जो तो हंड्रेड एज्यूम किया ना तो उसका बीस percent बीस होगा, तीस percent तीस होगा, तो उससे ज़्यादा यानी उससे बीस percent ज़्यादा, तो हंड्रेड से बीस ज़्यादा यानी वन ट्वेंटी। फर्स्ट नंबर आपको मिला one twenty and second number is fifty percent more than first. Second number का रिलेशन, जैसे फर्स्ट का रिलेशन थर्ड से था, सेकंड का फर्स्ट से है।
थर्ड को लेना तो ज़रूरी था क्योंकि उसके बिना फर्स्ट नहीं मिलता, और फर्स्ट नहीं मिलता तो फिर सेकंड क्या है, कहाँ से मिलता, क्योंकि सेकंड फर्स्ट से रिलेटेड है। तो मैंने थर्ड नंबर हंड्रेड लिया, उससे बीस percent ज़्यादा यानी बीस ज़्यादा वन ट्वेंटी, हंड्रेड प्लस ट्वेंटी, और इससे फिफ्टी percent ज़्यादा यानी अब वन ट्वेंटी किससे, फर्स्ट नंबर से फिफ्टी percent ज़्यादा, थर्ड नंबर से नहीं, हंड्रेड को भूल जाओ, फर्स्ट नंबर का फिफ्टी percent यानी आधा कितना होता है सिक्सटी, और सिक्सटी ज़्यादा यानी प्लस सिक्सटी कर लो वन एटी। तो गाइज ये मिला फर्स्ट नंबर, ये मिला सेकंड। क्वेश्चन बोल रहा है the ratio of the two number, two number मतलब कौन, जिसकी वो बात कर रहा है, वन नंबर यानी कि फर्स्ट एंड सेकंड नंबर यानी कि सेकंड। तो फर्स्ट नंबर आया वन ट्वेंटी, सेकंड आया वन एटी, जीरो जीरो कटा, सिक्स सिक्स से डिवाइड कर दो, two is to three is the answer. देखो ऑप्शन में थ्री इज टू टू भी है, लेकिन one upon two, first upon second, तो फर्स्ट बड़ा है, छोटा है, सेकंड बड़ा है, क्योंकि सेकंड क्लियरली बोला है क्वेश्चन ने कि सेकंड नंबर ये फर्स्ट से भी सिक्स फिफ्टी percent बड़ा है। The second number is fifty percent more than first, तो सेकंड बड़ा आएगा फर्स्ट से फिफ्टी percent. तो वन ट्वेंटी अगर फर्स्ट नंबर है तो उसका फिफ्टी percent क्या होता है, अभी हमने देखा फिफ्टी percent यानी आधा, तो वन ट्वेंटी का आधा सिक्सटी है ना, fifty percent of one twenty, zero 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 कटा ट्वेल्व फाइव ज़ार सिक्सटी। कॉमन सेंस कि फिफ्टी percent यानी आधा, तो एक सौ बीस से साठ ज़्यादा यानी वन एटी, तो फाइंड द नंबर। तो पिक्चर में गाइस कंफ्यूजिंग क्वेश्चन किसी किसी के लिए हो सकता है, बाकी क्वेश्चन बहुत हलवा था, एकदम मन में सॉल्व करने वाला था, no need of pen and paper, जिसका अच्छा होल्ड है। बट जिसको अभी भी कंफ्यूजन है समझो बस पिक्चर में तीन नंबर थे, लेकिन यहाँ पे थर्ड नंबर ये बेफिजूल था आखिरी क्वेश्चन के लिए, बट क्वेश्चन के लिए बहुत काम का था, क्योंकि अगर थर्ड नंबर पता ना हो तो फर्स्ट नंबर मिलना मुश्किल है, और फर्स्ट पता ना हो तो फिर सेकंड मिलना मुश्किल था। भले रेशियो आपको किसका पूछा था, फर्स्ट एंड सेकंड का, ठीक है। वन नंबर जिसको मैंने फर्स्ट मान लिया, जो थर्ड नंबर से बीस percent ज़्यादा है, इसलिए थर्ड नंबर लेना पड़ा हंड्रेड। तो फर्स्ट नंबर क्या हुआ, इससे बीस percent ज़्यादा यानी हंड्रेड प्लस ट्वेंटी, वन ट्वेंटी। और सेकंड नंबर क्या है, second number is fifty percent more than first, यानी इससे पचास percent ज़्यादा वन ट्वेंटी, और इसका पचास percent कितना हुआ सिक्सटी, पचास percent यानी आधा, तो इसका आधा हुआ सिक्सटी, वन एटी। तो वन नंबर यानी फर्स्ट, सेकंड नंबर और इन दोनों का रेशो। अब तीसरे नंबर का काम खत्म, उसका काम था बस फर्स्ट नंबर देना, वो दे दिया। अब इन दोनों का रेशो one twenty upon one eighty, two is to three. Come on guys, देखो a student has to obtain thirty five percent of the total mark to pass, मतलब उसको पास होने के लिए कितना percent चाहिए, पासिंग percent दे दिया है thirty five percent. He got one sixty five mark and failed by forty five mark. तो उस बच्चे को सिक्सटी फाइव, वन सिक्सटी फाइव कितना मिला, वन सिक्सटी फाइव मार्क मिला, 165 मार्क मिला, he got 165 mark and failed by 45 mark. और वो बोल रहा है कि मैन शिट, 45 मार्क से रह गया। मतलब 165 मिलने के बाद भी फेल हुआ है, कितने से, वो भी 45 के मार्जिन से, कि अगर और 45 मिल जाते तो भाई बाउंड्री पे निकल जाता। इसका मतलब गाइज और 45 मिल जाते तो कितने हो जाते, 210। और 210 पे क्या है, passing mark, boundary passing mark. Percent wise passing है 35% पे, लेकिन एक्चुअल पासिंग कितने मार्क पे है, 210। मतलब 35% ही 210 के बराबर है। उस एग्जाम का 35% पे पासिंग है जो एक्चुअल में 210 मार्क के बराबर है, यानी 35% is equal to 210। Then find maximum mark. Maximum mark हमेशा percent वाइज कितना होगा, 100% इज हाउ मच। और गाइज ये foundation batch में आप पहले भी काफी टॉपिक में यूनिटरी मेथड कर ही चुके हो, प्रपोर्शन टॉपिक आप देख ही चुके हो, इसमें क्या होता है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। तो percent percent कटा, मार्क मार्क कटा, तो 35% अगर 210 मार्क है तो 100% कितना मार्क, बस क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। 35x is 210 into 100, और ये 35 यहाँ से उठ के इधर डिवाइड कर लेगा, सेवन फाइव जार, सेवन थ्री जार, थ्री सिक्स जार, तो six into hundred, six hundred is the answer guys. Answer मिला चमका दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन था, वापस बता रहा हूँ, उसने क्लियर बोल दिया था कि पासिंग percent 35 पर है, ठीक है, लेकिन पासिंग मार्क कितने पर है, तो उसने इनडायरेक्टली बोला कि एक बच्चे को 165 मिलने के बाद भी वो 45 मार्क से रह गया, मतलब और 45 मिल जाते तो बच्चा बाउंड्री पे पास हो जाता है, यानी वो बाउंड्री पासिंग किस पे निकली, 210 पे। तो बाउंड्री पासिंग percent 35% है, बाउंड्री पासिंग मार्क 210 है, तो 100% एक्चुअल में कितना, क्योंकि मैक्सिमम मार्क पूछा है तो मैक्सिमम मार्क यानी 100%। बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया और सॉल्व कर लिया। जैसे मैंने कहा ये 35 यहाँ से उठेगा, इधर डिवाइड कर लेगा, तो सेवन फाइव जार सेवन थ्री जार, थर्टी को फाइव ने डिवाइड किया सिक्स, सिक्स इंटू हंड्रेड, छः सौ mark is the maximum mark. चमका guys, simple. What will be the 120% of a number whose 200% is 90? Question बोल रहा है कि भाई एक नंबर है, ये भी यार पूरा यूनिटरी मेथड का है। एक नंबर है, हमें नंबर से मतलब नहीं क्योंकि क्वेश्चन का ढांचा ऐसा है ना, यूनिटरी मेथड से आ जाएगा। तो एक नंबर है जिसका 200% 90 है तो उसका 120% कितना। अब स्टूडेंट क्या करते हैं, अच्छा मान लो वो नंबर एक्स है, स्टूडेंट ऐसा करते, मान लो वो नंबर एक्स है तो इसका 200% ऑफ एक्स 90 मतलब ही 200%, percent का हटाना है सिंबल यानी अपॉन 100 ऑफ यानी इंटू एक्स 90, तो इसको सॉल्व कर लिया, 0 0 कटा, 2 इधर डिवाइड हुआ तो हमें नंबर मिला 45, और इस 45 का क्या लेना है 120%।
45 का 120 percent, तो ले लो चलो 120 percent ऑफ 45, बिल्कुल चलेगा, ये चीज गलत नहीं है, बट अननेसेसरी लेंदी कर दिया आपने। मुझे बताओ एक ही नंबर है उसका 200 percent आपको पता है, तो उसी का 120 percent अगर निकालना है तो ये नंबर निकालने की ज़रूरत ही नहीं है। आप सीधा बोल सकते हो कि 200 percent ऑफ एक्स, मान लो नंबर 90 है तो 120 percent उसी का बोला है ना, किसी और का थोड़ी बोला है, उसी का बोला है। एक्स कितना, तो गाइज ये तो कैंसिल ही हो रहा है ना, मतलब वो जो नंबर है जिसके 200 percent की बात चल रही है, जिसके 120 percent की बात चल रही है, उसका कोई रोल ही नहीं है, क्योंकि वो कैंसिल ही होना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में। तो हम सिंपली क्या बोल सकते हैं, 200 percent 90 तो 120 percent how much, खत्म। बात को समझो, बात छोटी सी है बट बहुत काम की, नहीं तो छोटी छोटे चंद सेकंड ज़्यादा लगेंगे, बट ये चंद सेकंड मिला के बूंद बूंद से घट भरता है। तो चंद सेकंड हर क्वेश्चन में अगर ज़्यादा लगते गए तो फिर आप चार पाँच क्वेश्चन की तो पक्का कुर्बानी दे दोगे। तो percent percent कटा, दो सौ x is equal to ninety into one twenty. Guys ये दो जीरो और ये दो जीरो इस साइड के उस साइड के कटे, तो एक्स कितना मिला, इधर बचा नाइन इंटू ट्वेल्व और ये जो टू है इधर डिवाइड हो गया, nine six are fifty four is the answer guys, answer मिला फिफ्टी फोर। तो सिंपल क्वेश्चन था, अगर आप पहले वो नंबर भी निकालते, जैसे आपने निकाला 200 percent 90, तो आपको नंबर कितना मिला, या आप बोल भी सकते हो, मैंने आपसे हमेशा कहा है गाइस इसमें और शॉर्ट ट्रिक है कि 200 percent 90 है, 100 percent मतलब होता है ना नंबर, मेरी स्टार्टिंग में लाइन ही है कि पूरा नंबर मतलब हमेशा क्या होता है 100 percent, 100 percent यानी एक्चुअल एग्जैक्ट एंटायर नंबर। तो 200 percent 90 तो 100 percent तो ओरली बोल देंगे ना 45, इससे आधा तो इसका आधा, तो 90 का आधा कितना 45। इसका मतलब नंबर तो वैसे मैं ओरिजिनली ओरली समझ गया था कि 100 percent फोर्टी फाइव है, मतलब नंबर 45 और इसका 120 percent लेना है, तो 120 percent ऑफ 45, अगेन 0 0 कटा है ना, तो five to jar five nine jar and two six jar, तो six into nine fifty four is the answer. But luckily यहाँ 200 percent नहीं होता और 210 percent होता, 130 percent होता, एक सौ, अ, वन सिक्सटी फाइव percent होता। तो अब 200 से 100 निकालना ईजी था, बट फिर 165 से 100 निकालने के लिए कैलकुलेशन करते हो तो उसकी ज़रूरत ही नहीं। जो मैंने आपसे कहा कि सिंपल नंबर एक ही है तो ये निकालने की ज़रूरत ही नहीं है। 200 percent अगर 90 तो 120 percent कितना, और ये आप कर चुके हो फाउंडेशन लेक्चर में पहले भी रेशियो पर प्रपोर्शन ऐसे टॉपिक्स में, ठीक है। चलो 62 एंड अब गाइस सेम टाइप का क्वेश्चन, 62 एंड हाफ, 62 एंड हाफ को मैं बोल सकता हूँ 62.5 percent, बिल्कुल बोल सकता हूँ। Of a number is 900, then 87 and half, 87 and half को क्या बोल दूंगा 87.5 percent, हाफ यानी 0.5।
तो एक नंबर है, इसका 62.5 percent कुछ तो दिया है, तो उसी का 87.5 percent पूछा है। तो हम क्या बोलेंगे, 62.5 percent अगर कितना दिया है 900, तो इसी का 87.5 percent कितना, percent percent कटा, क्रॉस मल्टीप्लाई करो। लेकिन गाइस अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे भी तो भी 62.5, 87.5, थोड़ा सा कैलकुलेशन बढ़ जाएगा ना। तो यहाँ पे आपको कुछ चीज़ याद नहीं आ रही जो थोड़ी देर पहले सिखाई थी कि यार 62.5 मतलब ही क्या होता है, धीरे धीरे होल्ड हो जाएगा फाइव बाय एट, यानी फाइव बाय एट। अब ये बोलो ही मत, सीधा इसकी जगह बोलो five by eight of a number is 900, then 87.5 percent मतलब ही कितना होता है seven by eight of the number, तो seven by eight of the number is how much. अब देखो कैलकुलेट करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, five by eight into x is equal to nine hundred into seven by eight. Guys upon eight upon eight कटा, कोई तो एक एट उधर जाके दूसरे एट को खाने वाला था, है ना, तो बचा क्या फाइव एक्स, हालाँकि एक्स नाइन हंड्रेड इंटू सेवन, और ये जो फाइव यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है इधर आके डिवाइड किया, फाइव ने इधर डिवाइड कर दिया वन एटी, तो एटीन सेवन ज़ार one sixty two, एक जीरो एक्स्ट्रा one six two zero. अच्छा एटीन सेवन ज़ार one twenty six, so sorry eighteen seven ज़ार one twenty six, eighteen nine ज़ार वन सिक्सटी टू होता है, तो one two six zero option A. Again देखो फ्रैक्शन का use, five by eight nine नौ सौ है तो सेवन बाई एट कितना, eight upon eight upon eight कटा, खेल खत्म। Five x is seven into nine hundred and upon eight upon eight, अगर आपकी समझदारी आप यहाँ भी कट कर सकते थे, तो five x seven into nine hundred, five इधर जाके डिवाइड हुआ, खेल खत्म। कम ऑन गाइस, देखो एकदम easy question. Two candidates fought an election, दो कैंडिडेट के बीच में इलेक्शन हुआ है, first candidate second candidate, one got 65% of the vote, पहले को 65% 65% percent में बात हो रही है तो टोटल वोट्स तो हम हमेशा कितना बोलेंगे, जब बात percent में हो रही है तो टोटल वोट्स तो हमेशा 100% रहेगा, मेंशन करो चाहे ना करो, टोटल वोट हमेशा 100% रहेगा। तो 100% वो वोटिंग हुई है, दो ही कैंडिडेट के बीच में इलेक्शन हुआ है, तो 100% वोटिंग में से पहले को 65% मिले तो दूसरे को कितना मिलेगा, बच्चा भी बता देगा कि सर दो ही कैंडिडेट है, उसमें से पहले ने 65 ले लिए तो दूसरा 35 ही लेगा, क्योंकि टोटल तो हमेशा 100 ही होगी ना। तो गाइज इसका मतलब एक चीज तो फिक्स है, विनर कौन है, विनर है ये। और कितने मार्जिन से जीता है, अगर मैं percent की बात करूँ तो 30% से जीता है, है ना, इसको 65% है, इसको 35%, यानी कितने percent से जीता है, तो first candidate is winner by 30% of the vote. तो मेरे हिसाब से फर्स्ट कैंडिडेट 30% वोट से जीता है। बट क्वेश्चन देखो, वन हु गॉट 65% यानी कि ये वाला ही वोट वन बाय तीन सौ वोट, यानी ये जीता है, क्वेश्चन भी बोल रहा है, लेकिन क्वेश्चन percent में नहीं, क्वेश्चन एक्चुअल वोट्स फॉर्म में बोल रहा है कि कितने वोट से जीता है। मेरे हिसाब से जीता है 30% से, और वो क्वेश्चन के हिसाब से कितने वोट से जीता है? 300 वोट से। तो गाइस बिल्कुल थोड़ी देर पहले जैसे हम बोल रहे थे कि पासिंग मार्क तो कितना आया था उस क्वेश्चन में? 35% पासिंग percent था, जो एक्चुअल में 210 मार्क के बराबर है, तो 100% कितना? यहाँ पर भी वही है गाइस, पहला कैंडिडेट 30% वोट से जीता है, बट एक्चुअल में वो कितने वोट से जीता है? 300, यानी 30% ही 300 के बराबर है। तो टोटल नंबर ऑफ वोट यानी कि 100% इज हाउ मच। और गाइस जब इतना बेस्ट पैटर्न बन जाता है ना, तो कभी कभार क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का भी टाइम बचाओ। देखो कितना मस्त पैटर्न बना है, percent percent तो कैंसिल, ये 30 का 10 टाइम्स है, तो यहाँ 100 का 10 टाइम्स ले लो। मैंने कहा ना maths is all about pattern, तो 100 का 10 टाइम्स कितना? 1000। पैटर्न को समझना शुरू करो, हर चीज़ आसान हो जाएगी। चमका एकदम मक्खन की तरह। तो 65, दो कैंडिडेट है, एक को 65 मिले, ओरली भी कर सकते हो, तो दूसरे को बाय डिफॉल्ट कितना मिलेगा? 35, यानी विनर को ने 65 वाला, कितने percent से? 30% से। बट क्वेश्चन बोल रहा है कि यही 30% किसके बराबर है? 300, तो 30% 300, तो 100% 1000। ये इसका 10 टाइम्स, तो टोटल वोटिंग 100%, उसका 10 टाइम्स कितना हुआ? 1000, 1000। Come on guys, 75% of the student in school are boys and the number of girls is 420. Again देखो स्कूल में दो ही कैटेगरी के स्टूडेंट होते हैं, बॉयज एंड गर्ल्स। उसमें से क्वेश्चन बोल रहा है 75% बॉयज, तो बच्चा भी बता देगा गर्ल्स कितनी है, 25%। लेकिन 25% तो percent फॉर्म में, एक्चुअल नंबर के हिसाब से नंबर ऑफ गर्ल्स क्वेश्चन बोल रहा है 420, यानी 25% ऑफ द गर्ल्स असल में 420 है, then number of boys, total नहीं बोला है इस बार, टोटल नहीं बोला है, नंबर ऑफ बॉयज पूछा है 75%। अगेन गाइस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के झंझट से बचो। आप देख रहे हो यहाँ 25% का, पहले आपने पिछले एग्जांपल में कैसा पैटर्न लिया था, इस तरह हॉरिजॉन्टल, अब वर्टिकल हो रहा है, दोनों चलता है, है ना। तो यहाँ 25 का कितना है, 3 टाइम्स है, तो यहाँ 420 का 3 टाइम्स ले लो, तो 420 का 3 टाइम्स कितना होता है, 3 से मल्टीप्लाई कर लो, 1260, ऑप्शन सी 1260, चमका एकदम आसान गाइस, है ना। तो बॉयज अगर 75 तो गर्ल है 25%, बट असल में वो 420 क्वेश्चन की इन्फॉर्मेशन के हिसाब से, देन 75% हाउ मच, बॉयज पूछा था। आप चाहे तो क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते थे, आंसर वही आता था। Come on guys, 25% of a number, किसी तो नंबर का 25% इज लेस, ये कम है कितने से, बाय 19, बट किसमें से, 18% ऑफ 650। तो गाइस कोई तो एक नंबर है उसका जो 25% है ना, वो 18% ऑफ 650 के मुकाबले 19 से कम है। 18% ऑफ 650 के मुकाबले 19 से कम है, क्या, 25% ऑफ द नंबर। यार अब ये तो थोड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन बन गया, तो 18% ऑफ 650 कर लो, 18% यानी 18 बाय 100 इंटू 650, और इतना ही नहीं बल्कि उसमें से 19 भी कम करना है। कम क्यों करना है, क्योंकि क्वेश्चन ने लेस वर्ड यूज किया है।
तो कोई तो एक नंबर है उसका 25% ये कम है, लेस है, इसलिए हमने किया माइनस। अगर मोर बोला होता तो यही हम प्लस कर रहे होते। तो लेस है बाय 19, तो 19 लेस कर दिया, बट किसमें से? तो लेस देन 18% ऑफ 650 बाय 19, तो 18% ऑफ 650 में से 19 लेस करो तो आपको मिलेगा 25% ऑफ द नंबर। तो पहले इसको कैलकुलेट कर लो, 0 0 कटा, फाइव टू ज़ार फाइव, थर्टीन ज़ार है ना, टू नाइन ज़ार, सो थर्टीन नाइन ज़ार एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह माइनस नाइनटीन नाइन्टी एट, थर्टीन नाइन ज़ार कितना हुआ guys, one one seven minus nineteen one ninety eight. तो गाइज अगर twenty five percent of the number ninety eight है, 25% ऑफ द नंबर 98 है, तो क्वेश्चन आपको क्या बोल रहा है, देन फाइंड द नंबर। तो यार नंबर हमेशा पूरा नंबर क्या होता है, 100%, तो 100% इज हाउ मच। बिल्कुल गाइज देखो ये 25 का कितना है, 4 टाइम्स, तो 98 का 4 टाइम्स ले लो और 98 का 4 टाइम्स है 392। 98 का 4 टाइम्स कितना है गाइज, 392। सिंपल क्वेश्चन था गाइज, बस लैंग्वेज समझो, लैंग्वेज का खेल है वर्ड बेस्ड क्वेश्चन में। तो कंसेप्ट क्लियर है तो उसके बाद लैंग्वेज और लैंग्वेज बोलो, कैलकुलेशन स्पीड बोलो, ये प्रैक्टिस से डेवलप होगा, कंसेप्ट समझो लेकिन। तो गाइज 25% ऑफ अ नंबर, किसी तो नंबर का 25% ये लेस देन 18% ऑफ 650 बाय 19, यानी 18% ऑफ 650 जो भी आएगा उससे 19 लेस है 25% ऑफ द नंबर। तो गाइज ये कितना आया, 117 माइनस 19 98। तो हम बोल सकते हैं कि 25% अगर 98 है तो पूरा की पूरा नंबर 100%, यानी इसका 4 टाइम्स इज हाउ मच, जो आया 392। खत्म। चलो गाइस फटाफट देखो। अब यार ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, तो ट्राई करो। क्वेश्चन बोल रहा है when 40% of a number is added to 42, यानी अगेन कोई तो नंबर है, है ना, कोई तो नंबर है, उसका 40% अगर 42 में ऐड हुआ the result is number itself, find the number. अब आप अगेन इक्वेशन अगर बना सको क्वेश्चन पढ़ के, मान लो वो नंबर x है, तो 40% of x added to, last time हमने लेस किया था, इस बार ऐड किया है, किसमें, 42। 42 एक पूरा नंबर दिया है, उसमें अगर मैं ऐड करूँ तो मुझे क्या मिल रहा है, the result is number itself. Number itself, number क्या लिया है हमने, एक्स। बस गाइस इसको सॉल्व कर लो, पॉइंट फोर एक्स है ना, 40% मतलब ही क्या, फोर्टी अपॉन हंड्रेड, तो पॉइंट फोर हुआ, ऑफ यानी इन टू एक्स, तो point four x plus forty two is x. अब पॉइंट फोर एक्स उधर जाके क्या होगा, यहाँ कुछ नहीं मतलब 1 होता है, जिसका मल्टीपल कोई नहीं हमेशा 1 होता है, है ना, दिखता नहीं बट होता है। तो 1 इधर है, अगर पॉइंट फोर इधर गया है ना, पॉइंट फोर एक्स है, उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो एक्स तो कॉमन ले लिया, 1 माइनस पॉइंट फोर कितना हुआ, पॉइंट सिक्स, और यहाँ 42 बचा, तो 42 को पॉइंट सिक्स क्या कर लेगा, डिवाइड कर लेगा।
डेसिमल हटाना है तो ऊपर नीचे टेन टेन से मल्टीप्लाई कर लो, जो कि वैलिड है। रेशो में आपने सीखा है सेम मल्टीपल से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो सेवेंटी इज द आंसर। क्या रे यार, होमवर्क बोल के मैंने सॉल्व कर लिया है ना, कोई नहीं यार, बहुत होमवर्क आएंगे। और यार गाइस आप होमवर्क के आंसर करेक्ट दे रहे हो, जहाँ रॉन्ग है ना मैं बता दूंगा, आप करेक्ट दे रहे हो आंसर। मेरे को, अ, आप, अ, पिछले काफ़ी सेशन में आप होमवर्क के आंसर दे रहे हो, सही दे रहे हो, तो आप ऐसा बिल्कुल मत सोचो मैं देख नहीं रहा हूँ हम काय को आंसर दे रहे हैं, मैं देख रहा हूँ सही दे रहे हो, सिर्फ टाइम स्केड्यूल की वजह से हम रिप्लाई नहीं कर पाते, बट सही दे रहे हो, जहाँ गलत होगा बता दूंगा, ठीक है, तो आंसर देते रहो। तो फोर्टी percent कोई तो नंबर मैंने एक्स ले लिया तो उसका फोर्टी percent लिया प्लस फोर्टी टू किया क्योंकि ऐड करने बोला है, तो number itself is equal to what, that number यानी एक्स। सॉल्व किया, आंसर आ गया। फिर भी एक बार ट्राई करना अगर दिक्कत है। चलो guys, a student got two forty mark in test and he failed. देखो भाई साहब टू फोर्टी मार्क मिलने के बाद भी बच्चा फेल हो रहा है बाय सिक्स percent. तो मैं एक नंबर लाइन बना लेता हूँ, जीरो मार्क से लेकर टोटल मार्क, है ना, जीरो मार्क से लेकर जितने मार्क की एग्जाम है। तो बच्चे को टू फोर्टी मार्क मिले, लेकिन पता है वो फिर भी पासिंग से पीछे हट गया, मतलब पास नहीं हुआ ना, यानी डेफिनेटली पासिंग मार्क किधर होगा, थोड़ा ज़्यादा होगा, है ना, ये असेंडिंग ऑर्डर में नंबर लाइन जीरो से लेकर टोटल, तो डेफिनेटली पासिंग मार्क यहाँ कहीं तो होगा, इसलिए तो उसको टू फोर्टी मिलने के बाद भी फेल्ड बाय सिक्स percent, मतलब छः percent पीछे रह गया। यानी इसमें और पासिंग में अभी भी कितना फासला है, छः percent का। ये हुआ एक स्टूडेंट का। अनदर स्टूडेंट गॉट थ्री ट्वेंटी मार्क, एक दूसरे बच्चे को तीन सौ बीस मार्क मिले हैं, बट पास्ड बाय फोर percent. अब आपने समझ लिया होगा कि मैंने उसको इधर क्यों लिखा, जिसको टू फोर्टी मिले हैं वो पासिंग से रह गया, मतलब वो वहां तक पहुंच ही नहीं पाया, यहाँ पे है पासिंग, है ना, इसलिए उसको पीछे लिखा। बट जिसको थ्री ट्वेंटी मिले हैं वो पास्ड बाय फोर percent, मतलब ही क्या, पास्ड बाय फोर percent यानी जितने पासिंग के लिए चाहिए थे उससे चार percent उसको ज़्यादा मिला, यानी जो पासिंग के लिए चाहिए उससे चार percent ज़्यादा। गाइज ऐसे क्वेश्चन को इस, इसी ट्रिक से करो, बेस्ट है। नंबर लाइन बना लिया, पासिंग मार्क, एक बच्चा टू फोर्टी लेकर पासिंग से पीछे हट गया, मतलब नहीं हो पाया, यानी उसको हमने पासिंग के पीछे रखा। एक बच्चा थ्री ट्वेंटी लेकर पासिंग से ज़्यादा ले लिया, इसलिए हमने पासिंग से आगे रखा। अब जिसको टू फोर्टी मिले उसमें और पासिंग में कितना फासला था, सिक्स percent. जिसको थ्री ट्वेंटी है वो पासिंग से कितना आगे था, फोर percent. मतलब ये पूरा फासला कितना हुआ, टेन percent का, इन टर्म्स ऑफ percent. यहां से लेकर यहां तक कितना फासला है, टेन percent का, लेकिन इन टर्म्स ऑफ मार्क ये कितना फासला है, दो सौ चालीस ना मिलते हुए तीन सौ बीस मिल जाए, मतलब कितना, एटी मार्क्स एक्स्ट्रा मिल जाए, एटी मार्क एक्स्ट्रा मिल जाए तो वो दो सौ चालीस से तीन सौ बीस आ जाएगा। बट ये एटी मार्क एक्स्ट्रा किसके बराबर है, टेन percent के बराबर है। खत्म गाइस। अब आपकी यूनिटरी मेथड, टेन percent अगर एटी है तो टोटल यानी मैक्सिमम मार्क हमेशा कितना रहेगा, टीटा क्वेश्चन है ये, है ना, ऑप्शन नहीं दिए। तो मैक्सिमम मार्क यानी hundred percent is how much. Again follow the pattern, ये टेन का एट टाइम्स है तो हंड्रेड का एट टाइम्स कितना, आठ सौ। तो इसका आंसर आ गया गाइज एट हंड्रेड। फिर बोला है पासिंग percent निकालो, पासिंग मार्क निकालो। अब पासिंग percent निकालना बहुत ईजी है, क्योंकि देखो सिंपल है, आपको पता है टू फोर्टी पे बच्चा छः percent से फेल हो गया, तो पहले तो टू फोर्टी पे तो कितना percent निकाल लो। अब आपको मैक्सिमम मार्क पता है ना, वो एग्जाम कितने मार्क की थी, आठ सौ, तो दो सौ चालीस के percent आप किस पे निकालोगे, मैक्सिमम मार्क यानी आठ सौ पे। तो देखो दो सौ चालीस या आठ सौ के कितना percent है, जीरो जीरो कटा थर्टी percent है ना, एट ने इसको डिवाइड किया थर्टी percent, मतलब ये जिसको दो सौ चालीस मिला है वो थर्टी percent पे अटक गया। इसका मतलब पासिंग किस कितने पे थी, थर्टी प्लस सिक्स, पासिंग यहाँ पे थी ना, और ये कितना पीछे रह गया सिक्स percent, तो thirty plus six thirty six percent. चमका क्या, समझ में आया है ना गाइज। अगेन आप बोलो सर हमने ये बच्चे से ना करते अगर इससे करते तो कोई टेंशन नहीं। देखो तीन सौ बीस या आठ सौ का कितना percent है निकाल लो, अगेन जीरो जीरो कटा फोर्टी percent, मतलब ये बच्चा फोर्टी percent है, और ये फोर्टी percent क्वेश्चन क्या बोल रहा है, चार percent ज्यादा है देन पासिंग। तो अगर फोर्टी percent या चार percent ज्यादा है देन पासिंग, मतलब पक्का ही कितना है थर्टी सिक्स percent. तो आप ऐसा निकालो, इस बच्चे का निकाल के छः ऐड कर दो पासिंग पे पहुंच गया, या इस बच्चे का फोर्टी percent निकाल के चार माइनस कर दो पासिंग पे आ गया थर्टी सिक्स percent. और पासिंग मार्क बोला है तो पासिंग मार्क क्या होगा, थर्टी सिक्स percent ऑफ आठ सौ निकाल लेना है ना, क्योंकि पासिंग percent थर्टी सिक्स है और वो किस पे अप्लाई होंगे, टोटल पे, तो thirty six percent of eight hundred is the answer. तो थर्टी सिक्स percent, अब ये आप ये तो आपको मन ही मन हो जाता है ना, ये हंड्रेड और आठ हंड्रेड, एट हंड्रेड का जीरो जीरो कटा तो एट इंटू थर्टी सिक्स करना, eight six are forty eight, two eighty eight is the answer. चमका, कोई भी डाउट होगा पूछ लेना। तो सिंपल क्वेश्चन था गाइज, ये नंबर लाइन, यहाँ पे पासिंग मार्क, जो बच्चा दो सौ चालीस है वो छः percent से पीछे रह गया, मान लो ये ए है, जो बच्चे को तीन सौ बीस है वो चार percent से आगे हो गया, मान लो ये बी है। तो मुझे बताओ ए से बी जाने के लिए कितना एक्स्ट्रा percent चाहिए, टेन percent, लेकिन कितना एक्स्ट्रा मार्क चाहिए, अस्सी मार्क, मतलब दस percent अगर अस्सी है तो सौ percent कितना, आठ सौ। फिर हमने निकाला पासिंग percent, तो पासिंग percent सिंपली हमने क्या करा, पहले ए के percent निकाल लिया, दो सौ चालीस अपॉन आठ सौ इंटू हंड्रेड, जो क्या है थर्टी percent. तो अगर ए को थर्टी percent है तो पासिंग के लिए कितना चाहिए, थर्टी प्लस सिक्स, क्योंकि छः से रह गया ना, थर्टी सिक्स percent. सेम अगर बी का निकालते तो ये फोर्टी percent आ रहा है, तो passing forty minus four, thirty six percent. And passing mark क्या हुआ, thirty six percent of eight hundred, जो कि I guess two eighty eight आया था ना।
क्लियर? चलो guys, after increasing the numerator of fraction by 20% and decreasing the denominator by 30%. तो गाइस एक फ्रैक्शन है, मान लो x बाय वाई, इसका न्यूमरेटर हमने ट्वेंटी percent से बढ़ाया। देखो जब भी इंक्रीज डिक्रीज है हमेशा हंड्रेड को बेस मानो, जो भी इंक्रीज करना है हंड्रेड को करो, जो भी डिक्रीज करना है हंड्रेड को करो। अगर हम किसी नंबर को हंड्रेड, अ, बीस percent से बढ़ा रहे हैं मतलब वो एक सौ बीस percent हो रहा है ऑफ द ओरिजिनल। अगर हम किसी नंबर को थर्टी percent से डिक्रीज कर रहे हैं मतलब वो सेवेंटी percent हो रहा है ऑफ द ओरिजिनल। ये चीज़ याद रखो, क्योंकि अगला जो मैं कंसेप्ट लूंगा ना वो इंक्रीज डिक्रीज वाला, successive percent वाला, इसमें ये बात बहुत काम आएगी। हमेशा मनी मन हंड्रेड को बेस मानना percent में, जब जितना भी बढ़ाना है वो हंड्रेड को बढ़ाओ, जितना डिक्रीज करने बोला है हंड्रेड को करो। तो original fraction x by fraction हमेशा एक्स बाय वाई फॉर्म में होता है, A B, A by B form में होता है, तो हमने एक्स बाय वाई मान लिया, ये हुआ ओरिजिनल क्वेश्चन। लेकिन क्या बोल रहा है, the numerator of the original fraction increase by twenty percent, यानी वो क्या हो गया एक सौ बीस percent ऑफ एक्स, इंक्रीज किया ना बीस percent से, तो हंड्रेड प्लस बीस, एक सौ बीस percent ऑफ एक्स, क्योंकि न्यूमरेटर को किया सिर्फ, and decreasing the denominator, denominator को डिक्रीज कर रहे हैं थर्टी percent से, यानी सेवेंटी percent ऑफ वाई। हंड्रेड को बेस माना, थर्टी माइनस किया, seventy percent of Y, we get four by five. तो गाइज ओरिजिनल फ्रैक्शन ये था, लेकिन जब इसके न्यूमरेटर को बीस percent से बढ़ाया यानी एक सौ बीस percent ऑफ एक्स लिया और डिनोमिनेटर को तीस percent से घटाया यानी सेवेंटी percent ऑफ वाई लिया, तो मुझे फोर बाय फाइव मिला। अब इसको सॉल्व कर लो। सबसे पहले देखो आप इसको one by twenty upon hundred into x लिखोगे, फिर seventy upon hundred into Y लिखोगे, अपॉन हंड्रेड अपॉन हंड्रेड जाएगा, है ना। तो वो मन ही मन कैंसिल कर दिया करो, ये percent percent जाना ही है। तो ये सिंपली क्या बचा, एक सौ बीस एक्स एंड सेवेंटी वाई, है ना। Percent क्यों जाएगा, क्योंकि यहाँ भी अपॉन हंड्रेड आएगा, यहाँ भी अपॉन हंड्रेड आएगा, कैंसिल हो जाएगा, ऊपर का नीचे का फोर बाय फाइव। तो सॉल्व कर लो, ये जीरो वन ट्वेंटी का और सेवेंटी का गया। आपको क्या बोला है, find original fraction. Original fraction क्या है, एक्स बाय वाई, तो बस उसको एज इट इज रखो। ये जो ट्वेल्व बाय सेवन है गाइस, ये जो ट्वेल्व बाय सेवन है उधर जाके क्या हो जाएगा, इधर ऑलरेडी फोर बाय फाइव है, बट ट्वेल्व बाय सेवन उधर जाके रेसिप्रोकल सेवन बाय ट्वेल्व हो गया। फोर वन ज़ार फोर थ्री ज़ार, ऊपर क्या बचा सेवन इंटू वन, नीचे five into three, seven by fifteen is the answer. ठीक है, तो original fraction x by Y लिया और आगे अब, अब मजा आएगा कि जब भी आपको इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग बोला है हमेशा किसको करना है, हंड्रेड को बेस मान के उसको बढ़ाओ, जितना भी इंक्रीज बोला है उसको ही घटाओ, जितना भी डिक्रीज बोला। वही हमने किया, न्यूमरेटर को बीस percent से बढ़ाना था तो एक सौ बीस percent ऑफ ओरिजिनल, डिनोमिनेटर तीस percent से घटाया तो hundred minus thirty seventy percent of original, four by five मिला। अब ये percent percent कटा, one twenty upon seventy twelve by seven, उधर गया seven by twelve into four by five, x by Y मिल गया, खेल खत्म। तो यस गाइज, अब शुरू करते हैं successive percentage कंसेप्ट, जिसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे Equivalent percent.
Equivalent percent rate क्या होता है वो हम देखेंगे, फिर उसको और अलग तरीके से कैसे कर सकते हैं वो भी हम देखेंगे। तो हो बिल्कुल मेरे साथ, करें स्टार्ट। तो यस गाइज स्टार्ट करते हैं। तो सिंपल है यार, देखो Equivalrn Percentage कंसेप्ट में सिंपल आपको कैसे क्वेश्चन आएंगे और कभी कंसेप्ट अप्लाई करना पहले तो ये समझो। मान लो जब भी आपको सक्सेसिवली कुछ भी चीज Percent Increase या डिक्रीज बोला जाए, फॉर एग्जांपल एक टाउन है, उस टाउन की पॉपुलेशन हर एक ईयर में 10-10 percent से बढ़ रही है, तो मान लो अगर उस टाउन की पॉपुलेशन अभी 1000 है, है ना, ओरिजिनल पॉपुलेशन 1000 है और हर साल 10-10 percent से बढ़ रही है, तो what will be the population after 2 year? हर साल 10-10 percent से बढ़ रही है तो what will be the population after 2 year अगर अभी करंटली 1000 है। सो गाइस मेजोरिटी स्टूडेंट पता है क्या करते हैं, सर कितना इजी है, 10% से हर साल बढ़ रही है, 2 साल के बाद वाला पूछा है तो 2 साल का कितना हो जाएगा 20%, सो सीधा इसका 20% ले लो, तो 20% ऑफ 1000 कितना 200, ऐड करने के बाद 1200, है ना। 10-10 percent से बढ़ रही तो 2 साल का कितना हुआ 20%, 20% से इंक्रीज कर लो तो 20% ऑफ 1000 इज 200, 1200 से बढ़ जाएगी सर, गलत। और पता है ऐसे केस में ऑप्शन में पक्का दिया रहेगा 1200, मेजोरिटी स्टूडेंट वहां पे कर देंगे ठीक, खुश होंगे, लेकिन ये सबसे बड़ी गलती, क्योंकि गाइज successive percent कंसेप्ट ही अलग है और ये कंसेप्ट सीख जाओगे ना तो यही तरीका आपको कंपाउंड इंटरेस्ट में काम आएगा, प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट वाले डिस्काउंट टॉपिक में काम आएगा। तो यस दोस्तों सिंपल है, तो बात को समझना सबसे इंपॉर्टेंट। अगर आपको 1000 पॉपुलेशन अभी दी है 10% से बढ़ रही है, पहले तो मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ कि होता क्या है मतलब ये, तो 10% से बढ़ रही है फर्स्ट ईयर में 10% से बढ़ गई तो 10% ऑफ 1000 बच्चा भी बता देगा कितना होता है 100, 10% ऑफ 1000 100 ऐड करने के बाद हो गया 1100। तो ये क्या हुआ फर्स्ट ईयर के बाद वाला, ये था ओरिजिनल पॉपुलेशन, फिर वो 10% से बढ़ा 1100 हुआ, अब ये और 10% से बढ़ा, बट गाइस 10% से अब ये थोड़ी बढ़ेगा ना, 10% से अब जो बढ़ रहा है वो क्या है, 10% से अब जो बढ़ रहा है ये वाला, पहले पॉपुलेशन ये था तो फर्स्ट ईयर के लिए 10% जो इंक्रीज हुआ इस पे अप्लाई हुआ, उसके बाद फर्स्ट ईयर में ये पॉपुलेशन बना तो अगला 10% इस पे अप्लाई होगा जो कि 110 आएगा। 10% ऑफ 1100, मैंने कहा था किसी भी नंबर का अगर 10% निकालना है लास्ट डिजिट के पहले डेसिमल, तो 110 आया। तो गाइज ये आंसर कितना आया 1210। थोड़ी देर पहले आपने देखा था कितना आ रहा था, अगर आप 10% दो बार यानी 20% एक साथ में अप्लाई करो तो कितना आ रहा था 1200, which is wrong. Correct answer is what 1210। चमका। तो सिंपल है दोस्तों। अब यहाँ पे तो यार हमने बहुत ही कन्वेंशनल ट्रेडिशनल अप्रोच यूज किया कि टेन टेन percent एक्चुअल में अप्लाई किया, लेकिन गाइस अब मुझे बताओ अगर मान लो आपको एक ही साथ में सर दस percent दस percent हमने ट्वेंटी percent लिया वो तो गलत हुआ, लेकिन कोई ऐसा तरीका है जिसमें हम 2 साल का ये चीज़ को ध्यान में रखते हुए एक Equivalrn Percent निकाले, यानी टेन percent टेन percent पहले इस पे फिर अगला 10% इस पे, ऐसा ना करते हुए ऐसा कोई Equivalrn Percent हम निकाल सकते हैं जो एक साथ में हम 1000 पे अप्लाई करें।
यस गाइस, वो हम निकाल सकते हैं, वो Equivalrn percent rate, वो क्यूमुलेटिव percent rate हम निकाल सकते हैं। फर्स्ट ईयर अगर 10% से इंक्रीज हो रहा है, सेकंड ईयर भी 10% से इंक्रीज हो रहा है, यानी क्यूमुलेटिवली ये कितना ओवरऑल इंक्रीज हो रहा है। टेन टेन percent से दो साल सक्सेसिवली इंक्रीज होना मतलब ही is equivalent to how much that single percent rate. ये निकालने का फॉर्मूला है x plus y plus X Y upon hundred. तो यस गाइज, अब आप बोलोगे सर एक्स क्या वाई क्या, तो फर्स्ट ईयर जितना भी इंक्रीज हो रहा है उसको एक्स बोलो, सेकंड ईयर जितना भी इंक्रीज हो रहा है उसको वाई बोलो। कोइंसिडेंटली यहाँ पे दोनों में सेम है, कभी कभार ये अलग भी हो सकते हैं, कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि एक जगह इंक्रीज हो रहा है, एक जगह डिक्रीज हो रहा है, तो हर चीज़ें पॉसिबल है। तो गाइज ये कितना हुआ, ten plus ten plus ten into ten upon hundred, ten percent plus ten percent plus ten into ten upon hundred. तो गाइज ये कितना हुआ, ट्वेंटी, टेन इंटू टेन कितना होता है हंड्रेड, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड वन, तो ये ten plus ten twenty plus ये hundred upon hundred one, twenty one percent. मतलब अगर आपको ये दस percent दस percent दो बार अप्लाई नहीं करना और एक ही बारी में निकालना है तो आप क्या निकालो, equivalent percent rate, cumulative percent rate, पूरे दो साल का दस दस percent सक्सेसिवली कितना होता है, तो उसका फॉर्मूला ही ये x plus y plus X Y upon hundred. But this formula is only for two percent rate. हाँ, फिर भले ही वो दोनों सेम हो, अलग हो, एक इंक्रीज एक डिक्रीज हो, डजेंट मैटर, बट आप देख रहे हो यहाँ पे दो ही वेरिएबल है, इसलिए दो के लिए, तीन के लिए भी एक फॉर्मूला है लेकिन वो और बड़ा हो जाएगा, चार का और बड़ा हो जाएगा, तो उसके लिए मैं आपको एक अलग ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। पहले दो का समझ लो, तो x plus y plus X Y upon hundred, अब ये भी दस percent से बढ़ रहा है, ये भी दस percent से बढ़ रहा है, तो एक्स भी टेन वाई भी टेन रखा, ये आया ट्वेंटी वन percent. चाहे तो चेक कर लो कि अगर मैं थाउजेंड पे अब ये टेन टेन दो बार अप्लाई ना करूँ और ट्वेंटी वन percent एक साथ में अप्लाई कर लूँ तो twenty one percent of thousand is what, दो सौ दस, और इनकी एडिशन कितनी हुई वन टू वन जीरो। देखो सेम आंसर आया, एग्जैक्ट सेम आंसर मिला कि नहीं हमें, टिक तो सेम आंसर। तो यस गाइज यही फॉर्मूला है। हाँ लेकिन अब देखो अगर टेन percent पहले इंक्रीज हो रहा है, फिर ट्वेंटी percent इंक्रीज हो रहा है, फिर वापस टेन percent हो रहा है, यानी तीन साल का है, तो कैसे करोगे? सिंपल है, पहले दो का ही निकालो, इसको एक्स बोल दो, इसको वाई बोल दो, इन दोनों का निकाल लो, किसी भी दो का एक बार निकाल लो। तो इन दोनों का मैं निकाल रहा हूँ, तो एक्स फॉर्मूला क्या है, plus y plus X into Y upon hundred. तो गाइज ये कितना हुआ थर्टी, ये हुआ दो सौ अपॉन हंड्रेड टू, तो thirty plus two thirty two percent. पता है अब ये थर्टी टू percent जो आया है इन दोनों का मिलाकर, अब इसको एक्स बोलो, इन दोनों का मिलाकर जो percent आया है उसको एक्स बोलो, इसको वाई बोलो, और अब इन दोनों का निकालो गाइज यूजिंग सेम फॉर्मूला, एक thirty two percent Y ten plus thirty two into ten तीन सौ बीस अपॉन हंड्रेड। तो गाइज ये कितना हुआ forty two plus three point two, कितना हुआ ये डिवीजन three point two, forty five point two percent.
मतलब जो भी ओरिजिनल पॉपुलेशन है, मान लो ओरिजिनल पॉपुलेशन थाउजेंड ही है, पहले साल दस percent से बढ़ी, दूसरे साल बीस percent से बढ़ी, तीसरे साल भी दस percent से बढ़ी, यहाँ पे तो फिलहाल मैं सारे इंक्रीज ही कंसिडर कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो क्यूमुलेटिवली Equivalrn percent rate क्या है, तो पहले इन दोनों का थर्टी टू निकला, फिर ये एक्स, ये तीसरा साल जो छोड़ दिया था वो वाई निकाल के ओवरऑल कितना निकला, forty five point two percent. इस पे अप्लाई कर दो, फोर फिफ्टी टू मिलेगा, है ना, फोर फिफ्टी टू, और इन दोनों का एडिशन करने के बाद हमें कितना मिला, वन फोर फाइव टू। यानी अगर थाउजेंड पॉपुलेशन है आज, फर्स्ट ईयर दस percent से बढ़ रही है, सेकंड बीस और थर्ड वापस दस percent से बढ़ रही है, तो थर्ड ईयर के एंड में आपकी पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी, forty five point two percent से बढ़कर वन फोर फाइव टू। ये है Equivalrn percent rate का कंसेप्ट। <coughs> गाइस अब एक चीज मानते हैं कि फर्स्ट ईयर टेन percent से इंक्रीज हुई और सेकंड ईयर टेन percent से डिक्रीज हुई, यहाँ पे इंक्रीज यहाँ पे डिक्रीज। और मेजोरिटी स्टूडेंट पता है ऐसे क्वेश्चन में बोलते हैं सर फिर तो कोई चेंज नहीं, बट आपको अब समझ गया है, अगर आप ये कंसेप्ट स्टार्टिंग से देख रहे हो तो आपको समझ गया कि चेंज होगा, क्योंकि जब पहला टेन percent है, मान लो फर्स्ट थाउजेंड थी तो पहला टेन percent इस पे अप्लाई हुआ जो हंड्रेड से बढ़कर कितना हुआ वन वन डबल जीरो, लेकिन अगला टेन percent इस पे अप्लाई हुआ लेकिन ये डिक्रीज कर रहा है, है ना, ये इंक्रीज कर रहा था इसलिए ऐड किया, अब ये डिक्रीज कर रहा है तो एक सौ दस से माइनस होगा। जब इंक्रीज कर रहा था हमने ऐड किया, लेकिन जब डिक्रीज है माइनस होगा गाइस, यानी कितना हो जाएगा नाइन नाइन्टी, यानी पॉपुलेशन बदल रही है। तो कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि आदमी की सैलरी पहले बीस percent से बढ़ी फिर बीस percent से कम हो गई, या पचास percent से कम हुई फिर पचास percent से बढ़ी, बताओ नेट चेंज किया। स्टूडेंट बोलते सर नो चेंज, ऑप्शन में ऐसा दिया भी होता है जीरो percent या नो चेंज कई बारी, बट गाइस चेंज होता है क्योंकि ये सक्सेसिव है, पहले बढ़ाया फिर घटाया, पहले घटाया पहले बढ़ाया, कोई मैटर नहीं करता, बट एक के बाद एक हो रहा है ना सक्सेसिवली, तो यस। तो आप कभी भी ऐसा नहीं बोल सकते हो सर दस से बढ़ा दस से घटा, कुछ नहीं, एज इट इज नहीं बदलेगा। हाँ, तो इसको तो हमने कन्वेंशनल अप्रोच से कर लिया कि दस से बढ़ा के दस के घटा के क्या चेंज हुआ। अब इसको हम करते हैं हमारे फॉर्मूला अप्रोच से, x plus y plus x y upon hundred. Guys अब इसमें डेफिनेटली मैं इसको एक्स बोल दूंगा, इसको वाई बोल दूंगा, लेकिन कुछ तो गलत दिख रहा है ना। अगर मैं इसको एक्स इसको वाई बोलूंगा तो आंसर ट्वेंटी वन percent आएगा इससे, ये हम निकाल चुके हैं। तो गलत क्या है, गलत है साइन। जब आप इंक्रीज को पॉजिटिव बोल रहे हो, अब तक हमने जितने भी एग्जांपल देखे इंक्रीज वाले देखे आपने पॉजिटिव लिया, बहुत बढ़िया, लेकिन यार ये डिक्रीज है ना, तो अब इसको निगेटिव बोलो, बस इत्तू सा चेंज। यानी एक्स आपका इस फॉर्मूला में एक्स प्लस टेन है लेकिन वाई माइनस टेन है बिकॉज इट इज डिक्रीज, तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, प्लस एक्स कितना है प्लस टेन, वाई कितना है माइनस टेन अपॉन हंड्रेड। तो गाइज ये देखो टेन और माइनस टेन कटा, लेकिन ten into minus ten, ten into minus ten कितना हुआ माइनस हंड्रेड, अपॉन हंड्रेड, है ना। तो ये माइनस टेन प्लस टेन कटा प्लस, तो प्लस अब नहीं भी लिखा तो चलेगा, सिंगल टर्म बची है। तो माइनस हंड्रेड अपॉन हंड्रेड कितना हुआ, माइनस वन परसेंट। तो गाइज यहाँ माइनस वन परसेंट का चेंज हो रहा है। तो देखो थाउजेंड पे अब मैं अगर ये ना करते हुए सीधा माइनस वन परसेंट, तो minus one percent, one percent मतलब क्या होता है, आखिरी दो डिजिट के पहले डेसिमल टेन, लेकिन माइनस इसलिए माइनस करना है, तो thousand minus ten nine ninety, thousand minus ten कितना हुआ, नाइन नाइन्टी। चमका गाइस, सिंपल है और कुछ नहीं। कभी कभार दोनों डिक्रीज हो सकता है, पहले टेन परसेंट का डिक्रीज फिर बीस परसेंट का डिक्रीज, कोई टेंशन नहीं, सेम ये भी, लेकिन माइनस ले लो, ये भी डिक्रीज है तो माइनस ले लो, इंक्रीज है तो प्लस ले लो। तो एक्स हुआ माइनस टेन, वाई भी हुआ minus twenty, plus X into Y upon hundred, X minus Y भी माइनस, इसलिए प्लस माइनस माइनस हो गया, प्लस अब देख लो तो ये कितना हुआ माइनस थर्टी प्लस, गाइज लेकिन ये मल्टीप्लीकेशन है तो माइनस इंटू माइनस प्लस, ये प्लस ही रहेगा क्योंकि ये माइनस इंटू माइनस है। पिछले एग्जांपल में क्या था, प्लस इंटू माइनस, इसलिए निगेटिव हो गया था, ये माइनस इंटू माइनस प्लस, तो ये एडिशन हुई माइनस थर्टी प्लस टू, यानी नेट क्या हुआ माइनस ट्वेंटी एट परसेंट। तो माइनस ट्वेंटी एट परसेंट मतलब क्या, ट्वेंटी एट परसेंट का डिक्रीज। ये डिस्काउंट वाले क्वेश्चन होते हैं ना कि कहीं पर आपको सक्सेसिव डिस्काउंट मिले, आप एक शर्ट परचेस करने गए, पहले उसने दस परसेंट का डिस्काउंट दिया, बाद में और आपकी पहचान निकल गई बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, तो घर आकर हम खुश हो गए, अरे वाह तीस परसेंट का डिस्काउंट मिला। नहीं, असल में आपको ये ट्वेंटी एट परसेंट का ही डिस्काउंट मिला है, थर्टी का नहीं। तो अगर कोई दूसरा शॉप ओनर आपको उनतीस परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है ना, तो इसमें भावुक मत हो जाना कि टेन और ट्वेंटी तीस परसेंट का मिल रहा है यार, वहाँ सिर्फ ट्वेंटी नाइन का है। नहीं, वो ट्वेंटी नाइन ज़्यादा है क्योंकि ये असल में सक्सेसिव है ना, पहले दस का दिया फिर जो प्राइस बनी उस पर बीस का दिया, तो ट्वेंटी एट का ही नेट डिस्काउंट आपको मिल रहा है। चमका गाइस, तो चलो देख लो, a salary increase by twenty percent theta based है and then decrease by twenty percent, पहले बीस परसेंट से बढ़ी यानी आप इसको क्या बोल दोगे पॉजिटिव, फिर बीस परसेंट से घटी यानी negative. Then what is the net change, तो नेट चेंज निकाल लो कितने से चेंज होगा, है ना। तो ये ट्वेंटी, फिर ये डिक्रीज है इसलिए माइनस, ये plus, minus twenty plus twenty into minus twenty minus four hundred upon hundred, तो ये तो कटा प्लस माइनस माइनस फोर, है ना, ये minus four hundred upon hundred four हो जाएगा, बट प्लस माइनस माइनस, तो माइनस फोर परसेंट मतलब ही क्या, नेट चार परसेंट का डिक्रीज है। मतलब अगर किसी एम्प्लॉय की सैलरी पहले बीस परसेंट से बढ़ाई, बाद में बीस परसेंट से घटाई, तो जो का त्यो एज इट इज नहीं रही, वो बंदा चार परसेंट के घाटे में है, चार परसेंट का नुकसान हुआ है। कम ऑन गाइस, और ट्रेडर यूज देखो सक्सेसिव डिस्काउंट टेन परसेंट, twenty percent, ten percent, ये डिस्काउंट वर्ड का मतलब ही होता है कि डिक्रीज, डिस्काउंट मतलब कम करना, यानी टेन परसेंट पहला, ट्वेंटी परसेंट दूसरा, टेन परसेंट तीसरा, है ना। अब यार यहाँ पे तीन तीन है, तो तीन तीन के साथ कैसे खेलो, मैंने आपको बताया माइनस टेन माइनस ट्वेंटी, अब टेन और ट्वेंटी का तो हम देख चुके हैं, कितना आया था, माइनस ट्वेंटी एट आया था ना, ये एग्जाम्पल हमने यहीं पे किया था देखो, टेन एंड ट्वेंटी का, तो ये आंसर हमारा माइनस ट्वेंटी एट आया था, तो वो टाइम बचा लो। तो इन दोनों का तो क्या आ गया, माइनस ट्वेंटी एट आ गया। तो अब इसको, इन दोनों का जो आया है इसको एक्स बोलो और ये जो छूटा इसको वाई बोलो, क्योंकि तीन का फॉर्मूला और फिर लंबा हो जाएगा, चार का और लंबा। तो सिंपल दो दो का निकालो और खेलते जाओ। हाँ चार अगर होते तो क्या होता, मान लो टेन टेन ट्वेंटी टेन होते, तो इन दोनों का निकालो पहले x plus y plus x y upon hundred, है ना, जो भी आएगा ट्वेंटी वन percent. फिर इन दोनों का निकालो, है ना, तो ये कितना आएगा थर्टी टू percent. अब वापिस इसको एक्स बोलो, इसको वाई निकालो और इन दोनों का निकालो, बस इस तरह से। लेकिन डोंट वरी गाइज, मैं इससे भी बेस्ट मेथड आपको बताऊंगा, इससे भी बेस्ट मेथड। तो ये टेन हुआ, ये माइनस ट्वेंटी और ये माइनस टेन, तो इन दोनों का हुआ ट्वेंटी एट percent, वो भी माइनस, लेकिन माइनस आया था याद है ना, और ये माइनस टेन। तो बस अब इन दोनों में निकाल लो, minus twenty eight minus ten plus minus into minus plus two eighty upon hundred, तो minus thirty eight plus two point eight, ना, इन दोनों का डिवीजन क्या आया टू पॉइंट एट। तो minus thirty eight plus two point eight कितना आया, minus thirty five point two percent का नेट चेंज। तो क्वेश्चन आपको बोल रहा है the percent of the original cost price, तो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस का कितना percent उसको, अ, रिकवर कर रहा है, तो minus thirty five point two percent का डिस्काउंट दे रहा है। तो सौ में से अगर इतना डिस्काउंट दे रहा है गाइज वो, यानी इतना तो खुली छूट दे रहा है, तो sixty four point eight percent वो रिकवर कर रहा है। क्वेश्चन ने इस बार ऐसा नहीं बोला है कि मैंने ten percent, twenty percent, ten percent का डिस्काउंट दिया तो बताओ ओवरऑल डिस्काउंट क्या। जैसे पिछले एग्जांपल में ट्वेंटी percent से इंक्रीज की, फिर ट्वेंटी से डिक्रीज की, नेट चेंज क्या, चार percent का घाटा, है ना, टीटा बेस्ड। यहाँ दस, बीस और दस का डिस्काउंट देने के बाद ओवरऑल डिस्काउंट पूछा होता तो आंसर क्या बोलते हैं, माइनस थर्टी फाइव पॉइंट टू, यानी थर्टी फाइव पॉइंट टू percent का डिस्काउंट। माइनस का मतलब ये डिस्काउंट कम करना, है ना। तो नेट चेंज कितना है, थर्टी फाइव पॉइंट टू percent का डिस्काउंट। लेकिन क्वेश्चन ने पूछा है ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस का कितना रिकवर किया, तो मान लो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस हंड्रेड है, उसमें से वो थर्टी फाइव पॉइंट टू percent का डिस्काउंट दे रहा है, तो हंड्रेड में से थर्टी फाइव पॉइंट टू गए ना, तो डिस्काउंट दे दिया ना, इतना रिकवर कर रहा है सिर्फ सिक्सटी फोर पॉइंट एट percent. तो कंसेप्ट वही है, बस लैंग्वेज को समझो, उसके हिसाब से चीज़ें बदलती है। तो हंड्रेड में से थर्टी फाइव पॉइंट टू percent उसने क्या कर दिया, डिस्काउंट दे दिया। तो ओरिजिनल कॉस्ट का, ओरिजिनल कॉस्ट मान लो हंड्रेड थी, उसमें से इतना डिस्काउंट हुआ तो इतना रिकवर किया। गाइस अब मैं आपको बताऊंगा वो चीज़ जो मैं आपको कब से बोल रहा हूँ कि आप अगर आपको लग रहा है कि यार सर ये x plus y plus x y upon hundred बहुत लंबा हो रहा है और दो तक तो ठीक है, जब तीन चार होते तो बहुत ही मुश्किल हो रहा है, तो गाइज अब देखो क्या करो इसी चीज़ को। अब मैं मान लो टेन percent बढ़ रहा है, ट्वेंटी percent बढ़ रहा है, अब इसको अगर टैकल करना है, ओरिजिनल पॉपुलेशन थाउजेंड है।
दस percent से बढ़ी, बीस percent से बढ़ी, बताओ आफ्टर टू ईयर कितनी। अब पता है यहाँ पे क्या करो, मैंने आपको देखो थोड़ी देर पहले कहा था, ये वापस बोल रहा हूँ, जब भी इंक्रीज होगा हंड्रेड को बेस बनाओ उसको इंक्रीज करो, या फिर जब भी डिक्रीज होगा हंड्रेड को बेस बनाओ उसको डिक्रीज करो। अब यहाँ दोनों इंक्रीज हो रही है तो एक दस percent से इंक्रीज यानी एक सौ दस percent, percent इसलिए अपॉन हंड्रेड आएगा, percent है तो अपॉन हंड्रेड हमेशा आएगा। ये बीस percent से इंक्रीज, हंड्रेड को बेस मानो उसमें दस बढ़ा है एक सौ दस, हंड्रेड को बेस मानो उसमें बीस बढ़ा है एक सौ बीस percent. गाइज ये बनेगी पॉपुलेशन आफ्टर टू ईयर्स, ये बनेगी वो amount of population after two years. तो बस जीरो जीरो कटा, जीरो जीरो कटा, सिक्स फाइव जार, या फिर आप एक काम कर लो यहाँ पे ट्वेल्व ही रखो, है ना, हमने सिर्फ क्या करना है, एक एक जीरो जीरो कटा, ये एक जीरो एक जीरो इसके साथ भी हटा दो, तो गाइज इलेवन इंटू ट्वेल्व कितना होता है वन थर्टी टू इंटू यहाँ पे टेन, यानी one three to zero is the answer. अगर अभी पॉपुलेशन थाउजेंड है, फर्स्ट ईयर टेन percent से बढ़ रही है, सेकंड ट्वेंटी से, तो आंसर क्या आएगा वन थ्री टू जीरो। अगर आप x plus y plus x y upon hundred भी करते तो ये कितना आता था थर्टी टू percent, और thirty two percent of thousand तीन सौ बीस, थाउजेंड प्लस तीन सौ बीस one three to zero, same answer. दो तक तो ठीक है, जब तीन चार होते हैं ना तो ये बेस्ट है। <clears throat> समझ रहे हो? मतलब मान लो दस percent से बढ़ा, फिर बीस percent से कम हुआ, पहले बढ़ा कम हुआ, वापस दस percent से बढ़ा, तो गाइज अगेन थाउजेंड पॉपुलेशन है, मान लो क्वेश्चन बोल रहा है अगर फर्स्ट ईयर में टेन percent से इंक्रीज, सेकंड में ट्वेंटी percent से डिक्रीज एंड थर्ड में टेन percent से इंक्रीज। अब यहाँ पे प्लस माइनस का टेंशन नहीं, जब आप एक्स प्लस वाई वाला फॉर्मूला लेते हो ना तब वहाँ प्लस और माइनस देखो, इंक्रीज को प्लस डिक्रीज को माइनस, है ना। यहाँ पे मैंने आपको क्या बोला, हंड्रेड को बेस मानो, इंक्रीज बोला तो हंड्रेड को बढ़ाओ, डिक्रीज बोला तो हंड्रेड को घटाओ। So original population thousand, first year दस percent से बढ़ा यानी एक सौ दस percent, बीस percent से कम हुआ तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एटी percent, और दस percent से बढ़ा एक सौ दस percent, ये बन जाएगी पॉपुलेशन आफ्टर थ्री ईयर। बस इसको सॉल्व करो, जीरो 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 कटा, फोर जार फाइव जार, ठीक है। अगेन ये एक जीरो दो जीरो कटा, फिर बचा क्या, सिंपल है। अब यहाँ पे थाउजेंड है ना, तो दो जीरो कटेंगे सिर्फ, तो जीरो जीरो कटा, अगेन यहाँ जीरो जीरो कटा, फिर एट ट्वेंटी फोर जार ट्वेंटी फाइव जार है ना, तो ये तो फोर बाई फाइव आ गया। अगेन ये जीरो ये जीरो इससे कटा, फाइव ने ये टेन को डिवाइड कर दिया टू, तो बचा क्या guys eleven into eleven one twenty one, four into two eight. तो गाइज बस एट से मल्टीप्लाई कर लो, एट नाइन सिक्सटी एट, कैलकुलेटर निकाल लो, चेक कर लो, आंसर सेम आएगा।
एक्स प्लस वाई करते तो इसका आता था कुछ तो, है ना, ये पॉजिटिव ये निगेटिव लेना पड़ता था, फिर कुछ तो आता था, फिर उसको एक्स बोलते इसको वाई बोलते, फिर इस पे अप्लाई करते, काहे को, सीधा एक ही तीर में थाउजेंड है, पहला दस percent से बढ़ा यानी एक सौ दस percent, फिर बीस से घटा अस्सी percent, वापस दस से बढ़ा दस percent, ये बन गई population after three years. Question अगर पूछ रहा है what is the population after three year, तो ये फॉर्मूला आपको डायरेक्ट वही आंसर देता है। अगर क्वेश्चन पूछ रहा है बताओ नेट चेंज कितना, तो नेट, नेट चेंज कितना हुआ है गाइज, थ्री पॉइंट टू percent का डिक्रीज, क्योंकि थाउजेंड से नाइन सिक्सटी एट हो गया है ना, थाउजेंड से नाइन सिक्सटी एट हो गया मतलब कितना कम हुआ, थाउजेंड से बत्तीस कम हुआ, तो बत्तीस ये थाउजेंड का कितना percent है, बत्तीस ये थाउजेंड का percent निकालना है तो इंटू हंड्रेड किया अपॉन थाउजेंड, क्योंकि टोटल है तो थ्री पॉइंट टू percent, बट कम हुआ इसलिए डिक्रीज। अगर ये थाउजेंड होता वो इलेवन हंड्रेड होता तो हम बोलते दस percent से बढ़ गया, दो से बढ़ना मतलब दस percent से। तो ऐसी चीज़ें आप मैनिपुलेट कर सकते हो। तो सिंपल है गाइज, जब भी इस टाइप के क्वेश्चन है और आपको इनिशियल पॉपुलेशन देखकर फाइनल पूछिए या फाइनल देखकर इनिशियल पूछिए तो आप ये कंसेप्ट ज़्यादा बेटर है। या फिर कभी कभार आपको इनिशियल देखकर फाइनल नहीं पूछी होती, बस बोला होता है कितना नेट चेंज है, तो भी फाइनल निकालो, नेट चेंज दिख जाएगा जैसे अभी निकाला। चलो एक एग्जाम्पल और लेते हैं। फर्स्ट टेन percent से घटा, सेकंड ट्वेंटी percent से घटा, दोनों घटा, तो थाउजेंड थी मान लो, दस percent से घटी यानी कितना नाइन्टी बाई हंड्रेड, बीस percent से एटी बाई हंड्रेड, तो ओरिजिनल पॉपुलेशन कितनी हो गई, अगेन देखो जीरो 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 कटा, एक दो एक दो, तो nine into eight seventy two into ten seven twenty. तो ओरिजिनल पॉपुलेशन थाउजेंड हो गई सेवन ट्वेंटी, यानी कितने का कम, अगर न्यू पॉपुलेशन पूछी होती तो सेवन ट्वेंटी, अगर आपको पूछा है कितना घटा तो दो सौ अस्सी से घट गया ना, थाउजेंड माइनस सेवन ट्वेंटी दो सौ अस्सी, तो दो सौ अस्सी ये कितना percent है थाउजेंड का, twenty eight percent. Two eighty ये थाउजेंड का कितना percent है, ट्वेंटी एट percent. वहीं पे आप खेल के आंसर निकाल सकते हो। तो कम ऑन गाइस, देखो the population of the village is five thousand, it increases at the rate of twenty percent per annum, after two year population will be, एकदम ईजी। तो ये आपके लिए होमवर्क है, खत्म करो इसको। हाँ, लेकिन क-, गलती से भी ट्वेंटी percent एक साल का तो दो साल का फोर्टी percent वो मत करना। एक तो इफेक्टिव से निकालो या फिर अभी जो मैंने आपको इंक्रीज डिक्रीज बताया उससे निकालो। Come on guys, an electric appliances is price at six hundred, तो पहले इनिशियली, तो पहले प्राइस कितनी है छः सौ। Because of market recession the price was successively reduce three times, तीनों बार क्या हुई है reduce, each time by ten percent. तो पहली बार भी दस percent से घटी, दूसरी बार भी दस percent से कम, तीसरी बार भी दस, ईच टाइम सेम दस percent बोला है। तो what is the current price, ठीक है, each time ten percent of the price after the earlier reduction. जैसा रिड्यूस हुआ जो मिला उसका दस percent नेक्स्ट टाइम, वापिस जो मिला उसका दस percent नेक्स्ट टाइम, ऐसे करते करते करंट प्राइस पूछा है तो खत्म हुआ। इस तीनों बार रिड्यूस हुआ है। आप चाहे तो एक्स वाई वाले फॉर्मूला से जाओ, मैं तो ये बेटर मानता हूँ, नाइन्टी बाई हंड्रेड रिड्यूस हुआ है तो हंड्रेड में से दस हटाओ, नाइन्टी बाई हंड्रेड, तीन बार ये मिल गई नई प्राइस, तो हो गया जीरो तो कटा, दो जीरो यहाँ भी कटे, तो nine into nine into nine, मैंने कहा वन टू फिफ्टीन तक क्यूब याद रहा तो बेस्ट है, तो seven twenty nine into six, seven twenty nine into six upon एक टेन बचा है, हाँ एक टेन अभी भी बाकी, ये भी दोनों जीरो शहीद, ये भी दोनों जीरो शहीद, तो इसको मल्टीप्लाई सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, तो फोर थर्टी सेवन, टेन से डिवाइड करना है, four thirty seven point forty, ten से डिवाइड होने के बाद क्या हो जाएगा गाइस, क्योंकि ये इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन क्या आया four three seven four upon ten है, तो अपॉन टेन हट जाएगा ना, ऊपर डेसिमल आ जाएगा, finish. Come on guys, again देखो, the papaya, a papaya tree was planted two years ago, दो साल पहले पपाया ट्री को हमने प्लांटेशन किया था। It increases at the rate of twenty percent every year, हर साल बीस percent से बढ़ रही है। If at present, oh my god, दो साल पहले उसकी हाइट कितनी थी हमें नहीं पता, जब उसको प्लांट किया था उसकी हाइट कितनी थी हमें नहीं पता। इस बार क्वेश्चन ने थोड़ा उल्टा खेला है आपके साथ, ओरिजिनल देकर अब तक दो साल बाद, तीन साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद वाला पूछ रहा था, इस बार उसने आज का यानी कि दो साल बाद वाला दे दिया है, दो साल पहले का पूछा है। दो साल पहले उसको प्लांटेशन किया था तो जो भी इंक्रीज होगा फर्स्ट ईयर उस पर हुआ, फिर कुछ तो मिला होगा, फिर अगला ट्वेंटी percent उस पर होगा, फिर आज पे हम आए हैं तो आज की हाइट हमें पता है। If the present height of the tree is five forty then what was the height when it the pre the tree was planted. Papaya tree दो साल पहले हमने प्लांट किया था, हर साल बीस percent का इंक्रीज हुआ है और वो इंक्रीज होते होते आज उसकी हाइट क्या है, the present height is five forty, then what was its height when the tree was planted. तो गाइज अब तक आपको ये पता होता था ओरिजिनल पॉपुलेशन मान लो थाउजेंड या जो भी है, इस पे आप इंक्रीज इंक्रीज मल्टीप्लाई करते थे और नया निकालते थे। इस बार आपको ये पता है, इस बार फाइव फोर्टी मतलब क्या पता है, इंक्रीज होने के बाद दो बार सक्सेसिवली इंक्रीज होने के बाद उसकी हाइट क्या बची है फाइव फोर्टी, और कितने से वन ट्वेंटी percent हो जाएगा ना, क्योंकि बीस बीस percent से बढ़ी है। तो मान लो जब हमने उसको प्लांट किया था तब उसकी हाइट थी एक्स, तो बीस percent से बढ़ी यानी एक सौ बीस, वापिस अगले साल बीस percent से एक सौ बीस, तब जाके ये हाइट हो गई। अब इसको निकाल लो, ये पता था, ये निकालते थे, उल्टा करना है बस। तो ये क्या हुआ, six by five, twenty twenty से डिवाइड करके सिक्स बाय फाइव। तो एक्स निकालना है उसको अकेला करो, five forty as it is. अब ये सिक्स बाय फाइव उधर जाके इक्वालिटी के उधर जाके फाइव बाय सिक्स हो जाएगा, सेम ये भी फाइव बाय सिक्स हो जाएगा, खत्म। सिक्स ने पहले फाइव फोर्टी को डिवाइड किया, सिक्स नाइन जार नाइन्टी आया, अगेन ये सिक्स ने इसको डिवाइड किया, ये फिफ्टीन आया। तो guys fifteen into five seventy five, seventy five into five three seventy five is the answer, finish. तो देखो एक्स वाई से ये ज़्यादा बेटर है, है ना, फटाफट ये पता हो तो वो निकल जाए, ये पता है तो ये, ये भी निकल जाए, कैलकुलेशन सिंपली डन। तो चलो गाइज एक लास्ट कंसेप्ट है Percent Increase. ये दिखने के लिए आपको चार चीजें दिख रही, increase, decrease, change, error, but है सब सेम और बस percent निकालने का खेल है। सिर्फ इस बार क्या होता है ना, क्वेश्चन बोलता है मान लो ए की सैलरी तीन सौ है, बी की सैलरी पाँच सौ है, तो what is the percent increase in B's salary as compare with A. B की सैलरी इंक्रीज है बच्चा भी बोल देगा, लेकिन कितने से, बट आपको percent फॉर्म में कितने से इंक्रीज है ये बच्चा भी बोल देगा दो सौ से। बी की ज़्यादा है सबको पता है, कितने से ज़्यादा है सबको पता है, लेकिन इसी को percent में पूछा है। तो अगर ए की सैलरी तीन सौ, बी की पाँच सौ, कितने से ज़्यादा है दो सौ, तो Percent Increase अगर वो आपको बोल रहा है, Percent Increase अगर बोल रहा है, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा कि इंक्रीज मतलब क्या, जिस भी चीज़ का आपको percent मतलब सिंपली क्या होता है, percent मतलब जिस भी चीज़ के percent निकालना, मैंने आपसे कहा था ना, याद करो एक सवा घंटे पहले रिवाइंड करो अपने आप को, जिसके भी percent निकालना है, मान लो ए के percent निकालना है तो ए के मार्क ऊपर टोटल नीचे इंटू हंड्रेड, बी के निकालना है तो बी के मार्क ऊपर बाकी नीचे टोटल इंटू हंड्रेड, यानी जिसके भी percent निकालना है ऊपर वो होता है बस। तो यहाँ हमें अगर Percent Increase निकालना है तो कितने से इंक्रीज है ये हमें पता है, उसको न्यूमरेटर में लो। अगर Percent Increase निकालना है तो न्यूमरेटर में क्या आएगा, वो इंक्रीज्ड वैल्यू, जितने से वो इंक्रीज हो रहा है। डिक्रीज बोला होता तो डिक्रीज वैल्यू है ना, चेंज बोला होता तो जितने का दोनों में चेंज है, एरर बोला होता तो जितने का दोनों में डिफरेंस है, चेंज यानी डिफरेंस, एरर। तो गाइज अगर आपको ए की सैलरी, सॉरी बी की सैलरी कितने से इंक्रीज है देन ए, मतलब बी का इंक्रीज निकालना है, और ऑफकोर्स बी का इंक्रीज किससे निकल रहा है देन ए, तो जितने से इंक्रीज है वो न्यूमरेटर में। अब यहाँ चैलेंज क्या है, डिनोमिनेटर वैल्यू को समझना। इतना तो अब आप समझ गए हो कि सर Percent Increase बोला है मतलब न्यूमरेटर में वो वैल्यू लिखेंगे जितने से इंक्रीज हो रहा है। सेम डिक्रीज बोला होगा तो डिक्रीज की लिख देंगे। तो अब वो न्यूमरेटर का लोड तो रहा नहीं, percent निकालना है तो इंटू हंड्रेड भी फिक्स है, उसका भी लोड नहीं रहा। अब लोड सिर्फ किस चीज़ का कि सर डिनोमिनेटर में किसकी वैल्यू ले, यहाँ तो कोई टोटल जैसी चीज़ है नहीं, यहाँ तो एक दूसरे से कंपैरिजन है, तो ए की वैल्यू ले या बी की ले। तो गाइस ये चीज़ बस अच्छे से समझो और खेल खत्म।
ये चीज अगर आपने समझ ली, फटाफट क्वेश्चन करेंगे, खेल खत्म। तो क्या करना होता है, जिस भी, जिसके भी कंपैरिजन में हम ये निकाल रहे हैं ना इंक्रीज या डिक्रीज, उसकी वैल्यू डिनोमिनेटर में। आई रिपीट, जिससे भी हम कंपेयर कर रहे हैं उसकी वैल्यू डिनोमिनेटर में। Percent increase बोला है तो इंक्रीज कितने से है, 200 से, बट किससे हम कंपेयर कर रहे हैं, ऑफकोर्स बी की हम निकाल रहे हैं percent increase as compare with A. मुझे बताओ अगर ए की आपको सैलरी ही नहीं पता होती तो आप बी का इंक्रीज कभी भी निकाल सकते थे? नहीं। बी की सैलरी इंक्रीज है ये आपको तभी तो पता चला ना जब ए की दी थी, तो 200 से इंक्रीज है एज कंपेयर विथ ए, तो जिससे कंपेयर हो रहा है वो हमेशा डिनोमिनेटर में। तो इंक्रीज बी की सैलरी बट किससे, ए से, तो ए की वैल्यू आएगी डिनोमिनेटर में। तो गाइज ये बन जाएगा आपका 66.66, टू बाई थ्री कितना होता है, 66.66%। तो ये क्या हुआ, बी की increase salary as compare with A. But दोस्तों मान लो अगर ए की 300 ही होती, बी की 500 ही होती, बट अब मैं क्वेश्चन बदल रहा हूं, अब मैं बोल रहा हूं कि what is the percent decrease of A's salary as compare with B. तो डिक्रीज भी कितने का है, 200 का ही है। मतलब न्यूमरेटर इंक्रीज बोलो तो भी 200 है, डिक्रीज बोलो तो भी 200 है। सिर्फ इंक्रीज में क्या है, बी की इंक्रीज है देन ए, इसलिए डिनोमिनेटर में ए आया। डिक्रीज में क्या है, ए की डिक्रीज है, ए की लेस है, डिक्रीज यानी लेस कितने से, 200 से, इसलिए वो ऊपर। Percent increase डिक्रीज, जो भी इंक्रीज डिक्रीज है वो ऊपर। देन बी, ए की सैलरी 200 से कम है बट किससे, देन बी। अगर बी दिया ही नहीं होता कि आपको ए की, अ, सैलरी कितने से कम है पता चलती, कम है ये पूछा है आपको कितने percent से, तो वो तो तभी पता चली ना जब बी था। तो बी की सैलरी अगर आपको नहीं दी होती तो ए कितने से कम है पता ही नहीं चलता। देखो इंक्रीज बोला है तो हमेशा सिंपली हम किसको कंपेयर कर रहे हैं, वो बंदा जिसको ज्यादा है एज कंपेयर विद कम से, तो जो कम वाला हमने नीचे लिखा इंक्रीज में। जब डिक्रीज बोल रहा है तो हम किसको कंपेयर कर रहे हैं, वो जो इसकी कम है, वो जिसकी कम है, बट किसके कंपैरिजन में, जिससे ज्यादा है, जिसकी ज्यादा है। तो कम कितने से है भाई, 200 से एज कंपेयर विथ बी, 200 से डिक्रीज, तो ये क्या हुआ इंटू 100। तो गाइज Percent decrease पूछा होता तो आपका फॉर्मूला ये आता, और सेम डेटा में Percent increase पूछा होता तो इंक्रीज भी दोनों में डिफरेंस तो है ही 200 का ना, Percent change भी बोला होता तो मैंने कहा नाम अलग है बट मीनिंग सबका एक ही है, तो दोनों का डिफरेंस हमेशा न्यूमरेटर में, इंक्रीज बोलो या डिक्रीज बोलो दोनों का डिफरेंस हमेशा न्यूमरेटर में। डिनोमिनेटर बस समझो क्या आएगा, इंटू हंड्रेड भी फिक्स है, तो जिससे कंपेयर कर रहे हो then, with respect to, in comparison with, ऐसे वर्ड जिसके भी साथ है वो डिनोमिनेटर में लो। तो यहाँ मैंने क्या बोला, percent increase of B, increase of course कौन है, बी, देन ए, In comparison with A, than A, in accordance with A, with reference to A, तो जिससे भी कंपेयर हो रहा है वो डिनोमिनेटर। यहाँ मैं क्या बोल रहा हूँ, percent decrease, decrease of course कौन है, ए, बट वो डिक्रीज है कब पता चला, जब हमें बी की सैलरी उससे ज़्यादा है पता चली, तो हम percent decrease ऑफ ए निकाल रहे हैं देन बी, तो जिससे भी हम कंपेयर कर रहे हैं वो नीचे। समझ रहे हो गाइज, समझ रहे हो? मान लो एक बच्चे के ओरिजिनल मार्क थे 400, लेकिन मार्कशीट में वो लिख लिए 500, ये क्या थे, ओरिजिनल, बट लिखे क्या थे, न्यू बोलो या रॉन्ग बोलो, रॉन्ग, हैंड राइटिंग छोड़ो, मेरी बात समझो, हाँ मैं लिखा कुछ भी नहीं हूँ, रॉन्ग, ये ओरिजिनल ये रॉन्ग। ओरिजिनल उसके मार्क 400 आए थे, लेकिन मार्कशीट में हमने गलती से रॉन्गली क्या लिख दिया था, 500, तो ये क्या हुआ, एरर, इसको ही बोलते हैं percent error. तो कितने का एरर है, 100 का, लेकिन हमेशा कंपेयर किससे होगा, ओरिजिनल से ना। एरर है कि नहीं ये करेक्ट वैल्यू से कंपेयर होता है ना। ओरिजिनल को करेक्ट कौन था, ओरिजिनल इंटू हंड्रेड, समझे, 25%। बस इतनी इजी इजी हलवा हलवा बात है गाइस, समझ रहे हो। एक आदमी है, उसकी सैलरी 800 थी, अब उसकी 1000 हो गई, what is the percent change, वही बात है, मतलब न्यूमरेटर में increase decrease percent change percent error, numerator में आपको क्या लिखना है, डिफरेंस। तो कितने से चेंज हुई है, 200 से, as compare with original, as compare with old, जिससे भी कंपेयर कर रहे हो वो डिनोमिनेटर में इंटू हंड्रेड। यहाँ पे आप पर्स-, बी का Percent increase कर रहे थे, यहाँ प-, पहले एग्जांपल में आप बी का इंक्रीज निकाल रहे थे देन ए, इसलिए ए नीचे आया। फिर आप ए का डिक्रीज निकाल रहे थे देन बी, इसलिए बी नीचे आया। बाकी न्यूमरेटर में क्या आता है, सिर्फ डिफरेंस। इन चारों में न्यूमरेटर में क्या आता है, दोनों सिचुएशन का डिफरेंस। फिर यहाँ पे आप एरर निकाल रहे हो देन ओरिजिनल देन करेक्ट, इसलिए जो ओरिजिनल है वो नीचे आया। फिर यहाँ percent change निकाल रहे हो सैलरी का देन ओरिजिनल, इसलिए जो ओरिजिनल थी वो नीचे आई, 200 से बढ़ी यानी डिफरेंस चेंज 200 देन ओरिजिनल 800। खत्म गाइस, फिनिश। देखो अब ऐसे क्वेश्चन को टैकल करना है और end of the basic foundation of percent, जो आपको throughout the quant D I सब जगह काम आएगा। Two number are less than the third by thirty percent and thirty seven. Again देखो दो नंबर का कंपैरिजन किससे किया है, थर्ड से, वो भी percent फॉर्म में। तो यहाँ पिक्चर में थर्ड नंबर को लाना जरूरी है। तो let's assume third number is 100। तो गाइस अब देख लो सिंपल है, अगर थर्ड नंबर 100 है तो दो नंबर उससे लेस है, यानी पहला नंबर कितना है, दो नंबर हम मिल जाएंगे। पहला नंबर लेस है बाय 30%, तो 100 का 30% 30 ही होता है, तो 100 माइनस 30 70 हो जाएगा। चमका कि नहीं?
पहला नंबर और दूसरा नंबर दोनों नंबर इस बार तीसरे से कंपेयर किए। एक एग्जांपल हमने थोड़ी देर पहले देखा था जब फर्स्ट थर्ड से कंपेयर किया गया था और सेकंड वाला फर्स्ट से किया गया था, लेकिन यहाँ पे दोनों नंबर थर्ड से रिलेट किए हैं कि दोनों नंबर थर्ड वाले से छोटे, पहला बाय थर्टी percent दूसरा बाय थर्टी सेवन percent. इसलिए हमने थर्ड नंबर को हंड्रेड लिया तो पहला तीस percent से कम कर दो सत्तर हो गया, दूसरा थर्टी सेवन percent से कम कर दो सिक्सटी थ्री हो गया। ये मिल गए दोनों नंबर। क्वेश्चन बोल रहा है how much percent is second number less than first. क्या हुआ guys, how much percent, percent आया लेस मतलब डिक्रीज। तो क्वेश्चन इन शॉर्ट आपको क्या बोल रहा है कि by how much percent second number is less. देखो यहाँ हमें दिख ही रहा है, यहाँ हमें दिख ही रहा है कि सेकंड नंबर लेस है देन फर्स्ट। कितने से लेस है, मैंने कहा दोनों का डिफरेंस ऊपर, तो यहाँ पे कितने से डिक्रीज है, कितने से लेस है, सेवन से। देन फर्स्ट कंपेयर किससे हो रहा है, फर्स्ट से, है ना। तो यस सेकंड नंबर कितने से लेस है, सेवन से, देन फर्स्ट। तो जिससे भी कंपेयर हो रहा है वो सेवन सेवन कटा, एक जीरो एक जीरो कटा, ten percent is the answer, है ना। एक जीरो एक जीरो कटा, सेवन बाय सेवन कटा, टेन बचा बस, ten percent is the answer. Come on guys. A number is mistakenly divided by five instead of being multiplied by five. एक कोई तो नंबर था, चलो मान लो हंड्रेड था, चलो मान लो हंड्रेड था या ट्वेंटी था, कुछ भी ले लो, बस ऐसा लो जो फाइव से डिवाइड हो, मतलब इजी हो जाएगा, है ना। तो a number is mistakenly divided by five, मतलब ये मिस्टेक हुई, करना कुछ और था, ओरिजिनल कुछ और बोला गया था, बट मिस्टेक से उसने क्या किया, मिस्टेकनली डिवाइडेड बाय फाइव, मतलब इस नंबर को यानी ट्वेंटी को हमने फाइव से डिवाइड कर दिया। ये हालाँकि क्या है, मिस्टेक है। हालाँकि करना क्या था, instead of being multiplied by five, यानी करेक्ट क्या करने बोला गया था, मल्टीप्लाई करना। यानी एक जो नंबर है जो मैंने ट्वेंटी लिया है, गाइज आप हंड्रेड लेके देखो, फाइव हंड्रेड लेके देखो, टेन लेके देखो, फिर भी आपका मेरा आंसर सेम आएगा। तो मैंने एक नंबर ट्वेंटी लिया है, मुझे क्या बोला गया था कि उसको मल्टीप्लाई करना, तो मैंने ट्वेंटी को किससे मल्टीप्लाई करना, फाइव से। अगर फाइव से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरा आंसर क्या एक्सपेक्टेड था, हंड्रेड। मुझे अगर कोई बोल रहा है कि भाई ट्वेंटी को फाइव से मल्टीप्लाई करो, तो क्या एक्सपेक्ट कर रहा है कि मैं उसको आंसर बोलूँगा हंड्रेड, बट मिस्टेकनली, मिस्टेकनली मैंने instead of being multiplied by five मैंने मिस्टेकनली डिवाइड कर दिया बाय फाइव उसी नंबर को, तो आंसर मेरा क्या आया, फोर। मतलब ये क्या आई, एरर आई ना, कितने की एरर आई, नाइन्टी सिक्स की। तो क्वेश्चन वही बोल रहा है, then the percent change in the result due to this mistake. Percent change मतलब अगेन पर कितने से चेंज हुआ, नाइन्टी सिक्स से, बस इसी के percent निकालना है, तो जिसके निकालना है वो न्यूमरेटर में। अगेन कंपेयर किससे होगा, करेक्ट से। या करेक्ट क्या था, मल्टीप्लाई करना है यानी हंड्रेड से, और इंटू हंड्रेड तो फिक्स है, तो हंड्रेड हंड्रेड कटा, ninety six percent is the answer.
नाइन्टी। आपको मैं दिखाता हूँ, अगर आप मान लो टेन लेते, अगर नंबर आप ट्वेंटी ना लेते हुए टेन लेते तो करेक्ट क्या आता, टेन से मल्टीप्लाई करना था तो आंसर आता था फिफ्टी, लेकिन मिस्टेकनली हमने डिवाइड कर दिया तो ten divide by five answer आ गया टू, मतलब कितने का मिस्टेक हो गया, फोर्टी एट का। तो फोर्टी एट का चेंज आया है due to this error, due to this mistake, forty eight का चेंज आया है एज कंपेयर विथ फिफ्टी। पचास एक्सपेक्ट था, दो ही आंसर दिया मैंने क्योंकि डिवाइड कर दिया, तो एरर कितने का आया, फोर्टी एट का as compare with fifty, into hundred तो फिक्स है, तो देखो forty eight into two ninety six percent, कुछ भी लो आंसर सेम ही आएगा। चमका गाइस। तो चलो गाइस शुरुआत करते हैं अपने अब कुछ लास्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन की, है ना। तो प्रैक्टिस क्वेश्चन में बस आपके लिए होमवर्क है, सिंपल मैं आपको बस हिंट दे दे रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन, अब देखो लैंग्वेज अलग है लेकिन कंसेप्ट वही है जो हमने सीखा। अब ये क्वेश्चन में कौन सा कंसेप्ट काम आ रहा है, वाटर टैक्स पहले इंक्रीज हुआ ट्वेंटी percent से, बट अब ऑफकोर्स जब टैक्स बढ़ा है तो उसका इफेक्ट थोड़ा डिमांड पे, कंजम्पशन पे होता है, वो ट्वेंटी percent से डिक्रीज हुआ, देन द इंक्रीज और डिक्रीज इन द एक्सपेंडिचर। तो सिंपल है, मान लो मेरा सौ रुपया पहले एक्सपेंडिचर था, पहले इंक्रीज हुआ, इंक्रीज मतलब हमेशा मैंने कहा है पहले हम सौ को किससे करना है, समझ गए ऐसे क्वेश्चन, successive percent से। आप चाहे तो ट्वेंटी percent इंक्रीज उसको एक्स मान लो, ट्वेंटी percent डिक्रीज उसको माइनस, मतलब ये वाई हो गया minus twenty, X plus twenty Y minus twenty, उससे करो ओवरऑल चेंज। या फिर मान लो ओरिजिनल एक्सपेंडिचर हंड्रेड था नॉर्मल सिचुएशन, फिर टैक्स बीस percent से बढ़ा यानी एक सौ बीस percent, तो कंजम्पशन बीस percent से घट गया, तो hundred minus twenty eighty percent, ये बना आपका न्यू एक्सपेंडिचर। तो आप ही सॉल्व कर लो, काहे का होमवर्क रहा ये। तो ये जीरो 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 कटा, twelve into eight hundred hundred गया, ट्वेल्व इंटू एट नाइन्टी सिक्स। तो जो मेरा पहले सौ का एक्सपेंडिचर हो रहा था वो नाइन्टी सिक्स हो गया, बच्चा भी बता देगा फोर percent का डिक्रीज, फोर percent का। देखो फोर percent दो जगह है लेकिन नजर हटी दुर्घटना घटी, इंक्रीज नहीं, सौ का नाइन्टी सिक्स होना यानी फोर percent का डिक्रीज है, ऑप्शन डी। एंड गाइस देखो ये भी वही क्वेश्चन है, पहले डिस्काउंट दिया उसने बीस percent का, और डिस्काउंट देते हो तो डेफिनेटली होता है ना फेस्टिवल सीजन में, इसलिए तो सेल बढ़ता है क्योंकि बम्पर डिस्काउंट होता है, तो डिस्काउंट दिया बीस percent का, उस वजह से सेल बढ़ी अस्सी percent. पहले कम किया percent ट्वेंटी से, फिर अस्सी percent से सेल बढ़ी। सक्सेसिवली सॉल्व करो और इसका आंसर मेरे को बताओ, ओवरऑल रिसिप्ट में क्या फर्क पड़ा। This is your homework guys. तो ऐसे क्वेश्चन, नाम, डेटा सब अलग, कहीं पर भी मेंशन नहीं रहेगा। अब आपको समझना है कि कहाँ इंक्रीज कहाँ डिक्रीज, और वहाँ पे सक्सेसिवली हो रहा है तो बराबर सक्सेसिव वाला कंसेप्ट अप्लाई करो। जहाँ भी दो सिचुएशन का डिफरेंस का कंपैरिजन पूछा है, इंक्रीज डिक्रीज चेंज एरर, वो भी percent के फॉर्म में, तो दो सिचुएशन में अगर आपको कंपेयर करना है वो भी percent के फॉर्म में कि कौन किससे इंक्रीज है डिक्रीज है, तो वहाँ पे वो जो हमारा लास्ट वाला कंसेप्ट था उसको अप्लाई करो। Percent अगर डेसिमल में फ्रैक्शन को यूज करो, एकदम इजी गाइज। और सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड बेस्ड क्वेश्चन को अच्छे से खेलो।
बराबर से लैंग्वेज को समझो, बाकी हलवा टॉपिक है, ठीक है। सो करना गाइस, पूरे quant की जान है ये दो तीन टॉपिक, जिसमें Percentage प्रायोरिटी पे, रेशियो प्रायोरिटी पे, साथ में डीआई की भी, डीआई डेटा इंटरप्रिटेशन के लिए भी इक्वली इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, good day, take care, enjoy.